जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे। और हाजिर हूं मैं आपके सामने आज की क्लास के साथ। और आज की इस क्लास में मैं आपसे डिस्कस करूंगा पॉलिटी के सभी उन महत्वपूर्ण प्रश्नों पर जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं। ठीक, खासकर वो लोग जिनका एक से पाँच वर्ग और नौ और दस वाला जो वर्ग है, ठीक, वर्ग नौ दस और एक से पाँच वर्ग, इनके लिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बहुत ध्यान से देखिएगा क्लास और एक बार फटाफट सेशन को कर दीजिए शेयर। आ जाइए सारे लोग, तो मैं अपनी क्लास करता हूँ स्टार्ट। ठीक है, देखिए बिहार का आपका जो पेपर है उसके अंदर एससीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन होंगे। तो जहाँ जहाँ एससीईआरटी के क्वेश्चन बन सकते थे, ठीक है, उन सबको एक साथ कलेक्ट करके मैं आपके लिए लेकर आया हूं। और आज जो ये पॉलिटी की आप मैराथन देख रहे हैं, कल आप इसी तरह हिस्ट्री की मैराथन देख पाएंगे। और हिस्ट्री की जो मैराथन होगी कल, उसके अंदर मैं आपको दिल्ली सल्तनत से दिल्ली सल्तनत से लेकर जो कि 1857 का रिवोल्ट है, 1857 रिवोल्ट, यहाँ तक के सारे इंपॉर्टेंट सवाल कल की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। इंडियन नेशनल मूवमेंट मैं आपसे पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ। ठीक, तो फटाफट सारे लोग आ जाइएगा, तो मैं अपनी क्लास करता हूँ स्टार्ट। ठीक, तो अगर आप आ गए हो, जुड़ गए हो, आपकी अनुमति हो तो मैं आगे बढ़ूं। शैल we start? Start किया जाए? सर KVS पीआरटी का रिजल्ट कब तक आएगा? देखो अब तो आ जाना चाहिए, देखते हैं, शायद हो सकता है इस मंथ के एंड तक आ जाए। <clears throat> शुरू किया जाए? नमस्कार नमस्कार बी एस मस्ती जी, नमस्कार, गुड इवनिंग सभी लोगों को, गुड इवनिंग, शुभ संध्या, राधे राधे, स्वागत है आपका आज की क्लास में। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगी, परेशान मत होइएगा। कल वाली अपलोड कर दी है क्या? तो देख ले देख लेता हूँ मैं एक बार। ठीक है, चलो शुरू किया जाए फिर। ठीक है, तो सवालों की संख्या है ज़्यादा, एक्सप्लेनेशन दूंगा कम, समझना है चीज़ों को और आगे बढ़ते चलना है। ठीक, तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, बहुत आसान सा सवाल है। सवाल के अंदर कहा जा रहा है कि संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? Rajendra Prasad, B R Ambedkar, C Rajagopalachari, Jawaharlal Nehru. ठीक, तो आपको पता है राजेंद्र प्रसाद क्या थे? राजेंद्र प्रसाद थे संविधान सभा के अध्यक्ष। ठीक है, राजेंद्र प्रसाद से संविधान सभा के अध्यक्ष। संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे? उपाध्यक्ष थे H C Mukherjee, H C Mukherjee. ठीक है, और जो पहले अस्थाई अध्यक्ष थे, पहले अस्थाई अध्यक्ष थे वो कौन थे? अस्थाई अध्यक्ष थे बिहार से ही सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक, यहां पूछा है प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो आंसर क्या हो जाएगा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसीलिए इनको संविधान का जनक भी कहा जाता है, संविधान का जनक भी कहा जाता है। हालांकि पहला जो ड्राफ्ट था, फर्स्ट ड्राफ्ट जो था कॉन्स्टिट्यूशन का, फर्स्ट ड्राफ्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, वो किसने तैयार किया था? वो तैयार किया था बी एन राव ने। ठीक, और इनके जो ड्राफ्ट इन्होंने बनाया था उसी ड्राफ्ट पे प्रॉपर तरीके से उसको, उस पर काम करने के लिए ये बनाई गई थी। इसमें अंबेडकर के अलावा और भी मेंबर्स थे। एक, एक मेंबर हो गए इसके अंबेडकर जो कि अध्यक्ष हैं, उसके अलावा एन गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन माधव राव जो कि बी एल मित्र के स्थान पर बनाए गए थे, और फिर लास्ट थे टी टी कृष्णामाचारी जो कि डी पी खेतान की मृत्यु के बाद इसके अध्यक्ष बनाए, सॉरी इसके सदस्य बनाए गए थे। ठीक, तो सदस्यों पे भी सवाल आ सकता है, प्रारूप समिति को ध्यान से देख के जाइएगा। प्रारूप समिति की तरह कुछ और भी समितियां हैं, उनको भी आपका पता होना चाहिए कि क्या उसके अंदर था। बेसिकली आपसे दो समितियां हैं जो इसके अलावा पूछी जाती हैं। एक, मौलिक अधिकारों की समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो वो थे हमारे वल्लभ भाई पटेल। और उसके अलावा झंडा समिति के अध्यक्ष पूछा जाता है जो कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। कई किताबों में जेबी कृपलानी दिया होता है जो कि गलत है। ठीक है, तो झंडा समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? भारतीय संविधान की विशेषता पर आप पर सवाल पूछा जा सकता है, तो कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है ये बताना है। ठीक, संसदात्मक संसदात्मक शासन, मौलिक अधिकार, दोहरी नागरिकता, लिखित संविधान, क्या हो जाएगा? <clears throat> हाँ बेटा, HTET का नया बैच स्टार्ट करेंगे, एक दो दिन के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। ठीक है, तो उसको आप देख लीजिएगा। ठीक, फिलहाल ये वाली क्लास आप HTET के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ले सकते हैं, UPTET के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ले सकते हैं। ठीक, तो आंसर हो जाएगा सी, भारत की संविधान में एकल नागरिकता की बात की गई है। दोहरी नागरिकता आपको कहाँ देखने को मिलती है? यूएसए में देखने को मिलती है। ठीक, भारत में क्या है? सिंगल सिटीजनशिप है, हमारे यहाँ लोग भारत के नागरिक हैं। ठीक, अगला है पंचायती राज प्रणाली आधारित है शक्ति के केंद्रीकरण पे, ग्रामीण विकास पे, प्रशासन के सहयोग पे या सत्ता के विकेंद्रीकरण पे, बताइएगा। तो पंचायती राज प्रणाली जो है वो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1992 से, इस संशोधन से अपनाई गई। आर्टिकल जो है वो 243 के अंदर कुछ नए आर्टिकल जोड़ दिए गए और पंचायती राज प्रणाली को बना दिया गया। ठीक है, भाग जो है वो इसके अंदर एक अलग जो है वो भाग नौ के अंदर पंचायती राज प्रणाली के बारे में बात की गई। अनुसूची की अगर बात करूं, शेड्यूल की अगर बात करूं, तो जो इसका शेड्यूल बना वो क्या बना, ग्यारह, ठीक है। और 24 अप्रैल, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल 1993 से पंचायती राज प्रणाली पूरे देश में क्या हो गई, लागू। इसीलिए हम 24 अप्रैल को क्या मनाते हैं, पंचायती राज दिवस मनाते हैं, ठीक। पंचायती राज दिवस का जो आइडिया है वो क्या है, वो है कि लोकतंत्र में सत्ता का केंद्रीकरण नहीं होना चाहिए, बल्कि क्या होना चाहिए, उसका डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए। तो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर पे डिपेंड करता है, ठीक है। अगला सवाल क्या है, 1976 में आपातकाल के दौरान प्रस्तावना में संविधान संशोधन के द्वारा निम्न में कौन सा शब्द जोड़ा गया, ठीक। वर्ग नौ दस वालों तुम लोग ध्यान देना इस सवाल पे, तुमसे ये सवाल पूछा जाएगा, ठीक है। तो आपातकाल के दौरान संविधान की प्रस्तावना में कौन सा शब्द जोड़ा गया, धर्मनिरपेक्ष और लोकतंत्र, संप्रभु और लोकतांत्रिक यानी sovereign and democratic, socialism and republic और सोशलिज्म एंड सेक्युलरिज्म, ठीक है। <clears throat> सर आपकी वजह से मेरे CTET में 105 क्वेश्चन हो रहे हैं, चलो बहुत बढ़िया, शाबाश। What should be the right answer? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया था। क्या जोड़ा गया था, समाजवाद और पंथ निरपेक्ष जोड़ा गया था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। कौन से संविधान संशोधन से जोड़ा गया था, तो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से जोड़ा गया था। याद रखना इस अमेंडमेंट को लघु संविधान भी कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, ठीक है। अगला सवाल, सुप्रीम कोर्ट में केशवानंद भारती मामले में भारत के संविधान के संबंध में कौन सी अवधारणा उत्पन्न हुई? केशवानंद भारती का जो केस था वो आपका 1973 का केस था। आज तक की सबसे बड़ी जजेस की बेंच जो है वो इसी मामले में बैठती है और इसके अंदर क्या चीज, किस चीज की अवधारणा दी गई थी, तो इसमें पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी की एग्जांपल दिया गया, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का आइडिया दिया गया, इंफ्रास्ट्रक्चर का आइडिया दिया गया। तो answer to this question is बुनियादी, इसमें उल्टा हो गया यार, है ना, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी लिख दिया इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, ऊपर नीचे हो गए ऑप्शन। बुनियादी संरचना यानी कौन सी अवधारणा दी गई थी, संविधान की आधारभूत संरचना, संविधान की आधारभूत संरचना की अवधारणा दी गई थी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो चेंज नहीं होना चाहिए। जिसका मतलब क्या था कि अगर हमसे कहा जाए कि संविधान की व्याख्या का अधिकार, संविधान की व्याख्या का अधिकार किसके पास है? तो हम जवाब क्या देंगे कि एक्सप्लेनेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये क्या है? न्यायपालिका के पास है, जुडिशरी के पास है। तो न्यायपालिका के पास यह अधिकार है कि वो संविधान को क्या करेगी, संविधान की व्याख्या करेगी। ठीक, अगला सवाल है, किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा भारतीय नागरिक के लिए मतदान की जो आयु थी उसे 18 वर्ष कर दिया गया? कौन से अधिनियम से यह काम किया गया था और 18 वर्ष कर दिया गया था? By which constitutional amendment act the voting age for the Indian citizen was reduced to 18, 61st, 74, 42nd, second या 91? क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, sixty first constitutional amendment 1989। प्रधानमंत्री थे इस समय राजीव गांधी, उनके प्रधानमंत्री रहते हुए ये संशोधन किया गया और एज की जो बात थी वो 21 से घटाकर कितनी कर दी गई, 18। माइंड इट कि जब हमारा संविधान पारित हुआ था, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा पारित हुआ था, तो वोट की जो एज थी वो 21 रखी गई थी। 89 में इसे चेंज करके कितना कर दिया गया, 18 कर दिया गया। भारत के संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? एक चीज याद रखिएगा, एक बार एग्जाम में जाने से पहले शेड्यूल जरूर देख जाइएगा कि पहले शेड्यूल में क्या है, दूसरे शेड्यूल में क्या है, तीसरे में क्या है। शेड्यूल से पॉलिटी में आपको एक सवाल 100% मिलेगा, तो एक बार शेड्यूल को जरूर से देख के जाइएगा। तो कितनी अनुसूचियां हैं हमारे संविधान में? तो option number D is the right answer, 12 अनुसूची है। बिल्कुल मूल संविधान में, मूल संविधान में मैंने एप्लीकेशन पे जब पढ़ाया था तो मैंने डिटेल में इसको बताया भी था। मूल संविधान में 8 थी, 9, 10, 11, 12 बाद में बनी। ये जो नाइन्थ शेड्यूल आया है ये आपका कब आया? तो नाइन्थ शेड्यूल आया 51, 1951 में, ठीक, 1951 में नवी अनुसूची जोड़ी गई, ठीक है। 1951 में क्या हो गया, नवी अनुसूची जोड़ी गई और ये पहले कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से जोड़ी गई थी, ठीक है। अगर हम बात करें 10वीं अनुसूची की तो ये 1955 में जोड़ी गई थी, 1955 सॉरी 1985 में जोड़ी गई थी और ये जोड़ी गई किससे, फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि दल बदल से रिलेटेड था, ठीक। इलेवेंथ वाली कब जोड़ी जाएगी? तो इलेवेंथ वाली जोड़ी जाएगी सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से 1992, ठीक। और ये किससे रिलेटेड थी? पंचायती राज से, पंचायती राज से। ये रिलेटेड थी दल बदल से, जिसमें बोला गया कि ठीक है। और जो बारहवीं वाली थी ये भी आपका सेवेंटी फोर्थ से जोड़ा जाएगा, 1992 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ये थी शहरों के स्थानीय शासन से, स्थानीय शहरी शासन से। इसके अलावा आठवीं अनुसूची बहुत इंपॉर्टेंट है। आठवीं अनुसूची में क्या दिया हुआ है? भाषाओं के बारे में दिया हुआ है, तो अनुसूची से सवाल जरूर आता है, पढ़ के जाइएगा शेड्यूल एक बार। अगला सवाल है, जब भारतीय संविधान तैयार किया गया तब संविधान की प्रस्तावना में भारत को क्या कहा गया था? जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन रेडी हुआ था, ठीक, यानी 1950 के अंदर, तो उस समय क्या बोला गया था, भारत का राज्य कैसा होगा? मैं कई बार आपको ये बात बता चुका हूं। अगर भारतीय राज्य के स्वरूप की बात की जाए तो पांच तरह का स्वरूप है। सॉवरेन यानी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य। अगर हम कहें तो प्रतिष्ठा और अवसर की क्या देते हैं? समानता। प्रतिष्ठा और अवसर की क्या देते हैं? समानता, यानी दो तरह की समानता की बात की गई है, ठीक। और न्याय की बात की जाए तो पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिकल जस्टिस की बात कही गई है। पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिकल जस्टिस की बात कही गई है। तो मूल संविधान में केवल ये तीन वर्ड थे, संप्रभु, लोकतांत्रिक गणराज्य। फिर उसके बाद बयालीसवें संविधान संशोधन से आपने अभी पढ़ा कि बयालीसवें संविधान संशोधन से समाजवाद और पंथ निरपेक्ष को इसमें क्या कर दिया गया, ऐड कर दिया गया, ठीक। तो answer to this question is option number C. अगला सवाल, निम्नलिखित में कौन सा शब्द संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? बताइए। Which of the following words is not there in the preamble of the constitution? Justice, dignity of individual, fraternity और फेडरल। तो कौन सा शब्द नहीं है ये बताना है। बहुत बढ़िया सपना, शाबाश बेटा। <clears throat> तो संविधान की प्रस्तावना में कौन सा शब्द नहीं है? न्याय, व्यक्ति की गरिमा, बंधुत्व या फिर संघीय। तो कौन सा वर्ड नहीं है? फेडरल का जो है इस्तेमाल संविधान में नहीं किया गया है, ठीक है, बिल्कुल ठीक। अगला है, वोट देने का अधिकार कैसा अधिकार है? सामाजिक अधिकार है, व्यक्तिगत अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है या फिर विधिक अधिकार है? बताइए, वोट देने का अधिकार कैसा अधिकार है? हाँ हाँ बिल्कुल बेटा, उनको भी देखनी है। तो वोट देने का अधिकार कैसा है? संवैधानिक अधिकार है, क्योंकि आर्टिकल 326 में यह बात कही गई है कि हर व्यक्ति जिसने 18 वर्ष की आयु पूरी कर ली है वो वोट दे सकता है। और हमारे यहां One vote is equal to one person, ये कॉन्सेप्ट क्या किया गया है, बनाया गया है वोटिंग के क्राइटेरिया में। ठीक, तो हर व्यक्ति क्या कर सकता है, जिसने 18 वर्ष की आयु पूरी की है वो वोट देगा, और एक वोट का मूल्य एक व्यक्ति का मूल्य, एक वोट का मूल्य और एक व्यक्ति क्या होगा बराबर, यानी मेरे वोट का भी वही कीमत है जो आपके वोट का कीमत है। ठीक है, अगला सवाल है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितने भाषाओं का उल्लेख है? बताइए कितनी भाषाओं का उल्लेख है? 16, 18, 22, 21, कितनी भाषाओं का उल्लेख है? ठीक है, ठीक, तो महेंद्र सिंह धोनी में बी डाल देना बीच में, एम बी एस डी, यानी मैथिली, बोडो, संथाली और डोगरी, ये चार भाषाएं जोड़ी गई थी नाइन्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2003 से, बानवेवां संविधान संशोधन 2003 से ये और चार भाषाएं जोड़ी गई थी, तो पहले 18 थी, तो टोटल कितनी हो गई 22। ठीक, वर्ग 9-10 वालों, आपकी एससीईआरटी के अंदर एक लिस्ट है पॉलिटिकल साइंस में, एनसीईआरटी में भी है, जहां संविधान की भाषाओं का भारत में कितने परसेंट लोग जो है वो बोलते हैं। मैंने एप्लीकेशन पर दिखाया भी था, आपको बता दे रहा हूं कि हिंदी बोलने वालों का परसेंटेज कितना है, बंगाली बोलने वालों का कितना है, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम बोलने वालों का कितना है। तो हिंदी को छोड़कर बंगाली सबसे ज़्यादा बोली जाती है, तो पहली चार भाषाएं एक बार देख लेना, इस सवाल के आने की पूरी पॉसिबिलिटी है। ठीक है, अगला सवाल, भारत की संविधान की उद्देशिका में निम्नलिखित में किसका उल्लेख नहीं है? भारतीय प्रियम्बल में किसका उल्लेख नहीं है? राजनैतिक समानता, व्यक्ति की गरिमा, प्रतिष्ठा की समानता, राष्ट्र की अखंडता। Political equality, dignity of individual, equality of status, integrity of nation, किसका स्थान नहीं है? अजमेरी कह रही हैं सर एसएसटी में मेरा 50 क्वेश्चन का आंसर सही है, ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन आप ही सेट की। अब ये रहने दो कि मैंने सेट किया कि नहीं, ये सब मत बोलो, इंक्वायरी बैठाओगी क्या मेरे ऊपर? क्या हो जाएगा आंसर? <clears throat> तो व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाएंगे, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता देंगे, राष्ट्र की अखंडता की बात करेंगे। तो राजनैतिक समानता की बात नहीं है, राजनैतिक न्याय की बात है, राजनैतिक न्याय की बात है, समानता नहीं। समानता दो तरीके की है, किसकी? प्रतिष्ठा की समानता और अवसर की समानता। सवाल ध्यान से पढ़ना, नहीं तो जल्दबाजी में गलत करके चले आओगे। ठीक, अगला देखो, भारतीय संविधान संशोधन के किस संशोधन द्वारा आंतरिक अशांति पद के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह का पद का प्रयोग किया गया? ठीक, हमारे यहां जो इमरजेंसी लगती है, जो आपातकाल लगता है, वो आपातकाल राष्ट्रीय जब हो जाता है, नेशनल इमरजेंसी, जो कि बताया गया है आर्टिकल 352 में, ठीक। राष्ट्रीय आपातकाल कुछ आधार पे लगता है। आधार नंबर एक, अगर हम किसी देश के साथ युद्ध में हो। आधार नंबर दो, किसी देश ने हमारे ऊपर क्या कर दिया हो, अटैक कर दिया हो, तो फॉरेन इन्वेजन, वॉर। और तीसरा क्या था पहले, आंतरिक अशांति, इंटरनल डिस्टरबेंस। लेकिन इस आंतरिक अशांति वर्ड को अब चेंज करके इसकी जगह क्या कर दिया, सशस्त्र विद्रोह। अगर भारत के किसी भाग में लोग हथियार उठा लें, सड़कों पर उतर जाएं और कहें कि मैं भारत सरकार में बिलीव नहीं करता, तो ये जो सशस्त्र विद्रोह होगा ये कब चेंज किया गया, तो ये कब चेंज किया गया बेटा? बिल्कुल ठीक, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में जनता पार्टी की सरकार ने ये चीज क्या कर दी, चेंज करा दी। अगला सवाल, भारत के महान्यायवादी पद के संबंध में से कौन सा एक कथन सही है? महान्यायवादी यानी attorney general of India, attorney general of India, ठीक, किसमें है ये? आर्टिकल 76 में है। भारत सरकार का हिस्सा माना जाता है। उसे भारत के राज्य क्षेत्र के अंतर्गत सभी न्यायालयों में सुने जाने का अधिकार होता है। वह अपने कर्तव्य का निष्पादन सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय में करेगा। उसका एक निश्चित कार्यकाल होता है। भारत के राष्ट्रपति उस व्यक्ति को महान्यायवादी घोषित करते हैं जिसे उच्च न्यायालय में न्यायाधीश बन सकने की योग्यता प्राप्त है। तो यह बात गलत है, क्योंकि उच्च नहीं है, जो उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट का जो एडवो सुप्रीम कोर्ट का जो जज बनने की योग्यता रखता हो वो व्यक्ति महान्यायवादी के पद पर आ सकता है। उसका एक निश्चित कार्यकाल होता है, नहीं, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत वो अपना पद क्या करता है, धारण करता है। वह अपने कर्तव्य का निष्पादन सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय में करेगा, नहीं। तो सही क्या है, भारतीय राज्य क्षेत्र के अंतर्गत वो कहीं भी क्या कर सकता है, अपनी बात रख सकता है। इसे हम फर्स्ट लॉ ऑफिसर कहते हैं, प्रथम विधिक अधिकारी कहते हैं। केंद्र सरकार का वकील कहा जाता है इसे, एडवोकेट ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट बोला जाता है, ठीक है। भारत सरकार का न्यायालय में प्रतिनिधि बोला जाता है। ये संसद की कार्यवाही में भाग ले सकता है, संसद की कार्यवाही में भाग ले सकता है, वहां पर बोल सकता है, बस याद रखना है कि वोट नहीं कर सकता क्योंकि जनता द्वारा नहीं चुना गया है। ठीक, तो अटॉर्नी जनरल इन इंडिया के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट था? तो पहला था ही और she shall have right to be heard in all courts within the territory of India. Next है भारतीय संविधान निर्मित हुआ, Indian constitution was formed in, कब निर्मित हुआ था? कब निर्मित हुआ था भारतीय संविधान, कब निर्मित हुआ था? हाँ हाँ पेपर हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। अरे यार मैंने जब आंसर की दी तो पांच छह सवाल तो मेरे ही डाउट में थे, एक दो मैं गलत भी बता दिया था, जैसे वाटरवेज होगा आंसर, बाद में जाकर मैंने भी देखा कि हाँ यार इंडिया के कंटेक्स्ट में तो नहीं बात की गई है, तो वाटरवेज वाला तुम सबने वाटरवेज ही लगाया होगा मेरे हिसाब से, तो मेरे सारे बच्चों ने लगाया होगा, तो एक नंबर वहाँ मिल जाएगा। एक जो मैंने बुद्ध वाला क्वेश्चन बनाया था उसमें भी मेरे को डाउट लग रहा है, तो उसका भी चेंज हो सकता है। तो पाँच छः सवाल तो अभी तुम्हारे हाथ में है ना, तो हो सकता है कि CTET जब आंसर की दे तो तुम्हारा आंसर सही हो जाए, है ना, तो टेंशन मत लो। तो कब निर्मित हुआ? अब निर्मित पूछा है ना, निर्मित कब हुआ था? 26 ऑफ नवंबर 1949 को इसको अडॉप्ट कर लिया गया था। इंग्लिश में याद रखना, अडॉप्टेड वर्ड आ जाए या फॉर्म्ड वर्ड आ जाए तो 26 नवंबर को, इसीलिए हम क्या मनाते हैं इस दिन? संविधान दिवस मनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल डे मनाते हैं, या हम इसी दिन विधि दिवस मनाते हैं। विधि दिवस भी मनाया जाता है 26 नवंबर को, जबकि 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? लागू हुआ था, इन्फोर्स हुआ था। ठीक है, अगला सवाल देखो, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? धन विधेयक को परिभाषित किया गया है, बताइए। ठीक, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, कोई बिल मनी बिल है या नहीं है, मनी बिल है या नहीं है, ये देखने का काम है स्पीकर का, लोकसभा अध्यक्ष का। ठीक, राष्ट्रपति की अनुमति से ये सब बिल आता है। तो कौन से आर्टिकल में है? 110 में है, बिल्कुल ठीक है। चलो अगला देखो, भारतीय संविधान, राज्यसभा को मनी बिल पर कोई पावर नहीं है। ठीक, 14 दिन में अगर पास नहीं होगा तो अपने आप पास मान लिया जाएगा। भारतीय संविधान के निम्नांकित में से किस अनुच्छेद में राज्य पद को परिभाषित किया गया है? तो अनुच्छेद 1 में बताया गया है राज्य, अनुच्छेद 8 में बताया गया है, 12 में बताया गया है या 10 में बताया गया है? कौन से अनुच्छेद में राज्य शब्द को परिभाषित किया गया? इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूं, ठीक है। तो किसमें किया गया है? ऑप्शन नंबर डी में किया गया है, आर्टिकल नंबर 12 में बताया गया है। जब मौलिक अधिकारों के बारे में बताया गया तो राज्य को परिभाषित करते हुए बताया गया कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं और जो भी ब्यूरोक्रेसी का पार्ट है वो सब क्या होंगे, राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे। ठीक, अगला है, संविधान भारत को घोषित करता है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य, संपूर्ण sovereign socialist secular republican democracy, sovereign socialist secular democratic state या sovereign socialist secular democratic commonwealth. तो क्या डिक्लेयर है संविधान की प्रस्तावना में, क्या बताया गया है? तो मैंने क्या बताया, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष यानी सॉवरेन सोशलिस्ट सेकुलर, तो सॉवरेन सोशलिस्ट सेकुलर, फिर बताया गया क्या, डेमोक्रेटिक, और फिर क्या बताया गया, रिपब्लिक, डी और R, S S S D R. ठीक, तो answer to this question is option number A. अगला है, भारतीय संविधान इनमें से किसका सर्वाधिक ऋणी है? स्विट्जरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन का, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान का, भारतीय शासन अधिनियम 1935 का या कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन का। तो किसका सर्वाधिक ऋणी है? क्वेश्चन नंबर 19 आपका, किसका सर्वाधिक ऋणी है, बताइए क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? तो सर्वाधिक ऋणी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन 1935 का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का। इसको भी क्या बोला जाता है? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। More than 50%, more than 50% as it is इसका क्या किया गया है, बोरो किया गया है। भारत के संविधान पर सर्वाधिक प्रभाव डाला था, ये तो हो गया यार। चलो अगला देखो, अगला क्या है, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों, 9-10 वालों ध्यान से देखो, तुमसे पूछा जाएगा ये सवाल। अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए सेवाओं में प्रावधान निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत किया गया? Under which of the following articles the provision in services for scheduled caste and scheduled tribes is made?
तो क्या हो जाएगा answer? Answer to this question याद रखना 335, ठीक है। एक और आर्टिकल तुमसे पूछा जा सकता है, आर्टिकल 338। इसमें क्या है, एससी एसटी कमीशन बनाने की बात की गई, हालांकि बाद में 338 ए बनाकर अलग से एसटी कमीशन बनाने की बात की गई थी, ठीक है। तो ये तो मुझे नहीं लगता आएगा, ये आपकी एससीईआरटी में मेंशन है इसलिए ये पूछा जा सकता है, ठीक है। तो 335 वाला आर्टिकल पूछा जा सकता है, ठीक। अगला है लिस्ट वन और लिस्ट टू को सुमेलित करते हुए दिए गए कूट का सही उत्तर चुनना है। तो लिस्ट वन में और लिस्ट टू में भारतीय संविधान की विशेषताएं हैं और यहां पे स्रोत है न्यायिक पुनरीक्षण और मूल अधिकार यानी जुडिशियल रिव्यू और फंडामेंटल राइट, जुडिशियल रिव्यू और फंडामेंटल राइट, सिंगल सिटीजनशिप यानी एकल नागरिकता, nomination of members of Rajya Sabha और रेसिड्यूरी पावर यानी अवशिष्ट शक्ति, ये कौन से देश से ली गई है? तो जुडिशियल रिव्यू और फंडामेंटल राइट कहां से लिया गया? अमेरिका से। तो ए का फोर आपको पहले में ही दिख रहा है, यहीं से आपको आंसर मिल जाएगा। वैसे याद रखिएगा सिंगल सिटीजनशिप कहां से ली गई है? तो ये ली गई है ब्रिटेन से, ठीक है। राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन ये लिया गया है आयरलैंड से, और अवशिष्ट शक्तियों की अवधारणा कहां से ली गई है? कनाडा से। कनाडा से यूनिटेरियन अप्रोच भी ली गई है, एकात्मकता की अवधारणा, शक्तिशाली केंद्र की अवधारणा, अवशिष्ट शक्तियों की अवधारणा, ये सब कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया। प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और judicial review, fundamental right, independence of judiciary, ये सब लिया गया आपका यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। ब्रिटेन से हमने लिया सिंगल सिटीजनशिप, ब्रिटेन से हमने dual house, bicameral legislature यानी द्विसदनीय विधायिका, ठीक है, रूल ऑफ लॉ, ये सब हमने कहां से लिया? ब्रिटेन से लिया, ठीक। अगला सवाल, नेक्स्ट, द्वैध शासन प्रणाली राज्यों में लागू की गई थी 1909 के अधिनियम से, 1929 के अधिनियम से, 1935। अब जिनका जिनका CTET में समझ में आ रहा है कि क्लियर हो गया है वो लोग आगे, अगर आपने बीएड कर रखा है तो जब तक बीएड पे कुछ नहीं आता है, मेरी उम्मीद है हम लोग सब लोग यही ट्राई कर रहे हैं कि 2018 से 2022 वालों के लिए मौका मिलना चाहिए, पर ये काम इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा, रिव्यू पिटीशन के बाद ही इस पर कुछ बात बन पाएगी। तब तक कोई एक जहां भी आप टीजीटी के लिए एलिजिबल हों उस टीजीटी को फोकस करिए और उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है।
<clears throat> तो answer to this question is option number B, by the act of 1919, 1919 के अधिनियम के द्वारा प्रांतों में लागू की गई। ये जरा सुन लेना ध्यान से, ये हर बार बच्चे इसमें गलत कर देते हैं। प्रांतों में डुअल गवर्नेंस लागू की गई, मतलब एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव बॉडी बनाई गई, ठीक है। और फिर 1935 का जब इंडियन गवर्नमेंट एक्ट आया, इससे प्रांतों में द्वैध शासन, द्वैध शासन समाप्त कर, प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त कर सेंटर में लागू किया गया, केंद्र में लागू किया गया, ठीक है। तो सवाल जैसा आएगा वैसा काम करना। अगला है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? अब यहां पे मैं आपको बता दूं कि एससीईआरटी के अंदर क्लियर कट यह लिखा हुआ है कि मौलिक अधिकारों में आर्टिकल 32 यानी संवैधानिक उपचारों का अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को भीमराव अंबेडकर ने, भीमराव अंबेडकर ने क्या बोला, भीमराव अंबेडकर ने क्या बोला था, संविधान की आत्मा कहा था। लेकिन अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखेंगे तो आंसर में प्रस्तावना को भी बोला जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने प्रस्तावना को भी बोला है। अब अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो भैया देखो, बीपीएससी जो तय करेगी वही सवाल का क्या होगा जवाब। अगर एससीईआरटी और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखा जाए तो इसका जवाब होना चाहिए मौलिक अधिकार। तो मेरी राय यह है कि आप मौलिक अधिकार ही लगाना और उम्मीद करना कि ये सवाल ना ही आए, क्योंकि अगर आएगा तो फिर बवाल मचेगा, फिर या तो ये बाहर होगा या सबको एक नंबर कॉमन मिलेगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? ठीक, फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में कौन से बताया गया है? तो फंडामेंटल ड्यूटीज सरदार स्वर्ण सिंह समिति, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की रिकमेंडेशन पर दिया गया था, ठीक। इन्होंने आठ मौलिक कर्तव्य बताए थे। हालांकि जब मौलिक कर्तव्य को क्या किया गया, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से ऐड किया गया, तो आर्टिकल एक नया जोड़ दिया गया 51 ए, ठीक।
भाग भी एक नया जोड़ दिया गया फोर ए, ठीक है, और बना दिया गया फंडामेंटल ड्यूटीज। फंडामेंटल ड्यूटीज को जिस देश के संविधान से ग्रहण किया गया उस देश के संविधान का नाम था यूएसएसआर या रूस से लिया गया। और जब यह लागू हुआ तो कुल 10 मौलिक कर्तव्य थे। उसके बाद 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002, छियासीवें संविधान संशोधन से ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ दिया गया और ये माता पिता के लिए बना दिया गया कि उनका कर्तव्य है कि वो क्या करेंगे, अपने बच्चों को 6 से 14 वर्ष की शिक्षा देंगे। ठीक है, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से संविधान के किस संशोधन द्वारा स्पष्ट रूप से यह बताया गया कि भारत का राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद द्वारा दिए गए परामर्श को मानने के लिए बाध्य है? President is bound, the president of India is bound to accept the advice given by the council of minister. तो 25वें, 38वें, 42वें या फिर 45वें, बताइएगा। 9-10 वालों ध्यान से सुनो, तुमसे पूछा जाएगा ये। वर्ग 9-10 वालों ध्यान से सुनो। अच्छा ठीक है बेटा, अब ले लेना, अभी वेट कर लो, आ जाएगा कुछ ना कुछ ऑफर आ जाएगा, टेंशन मत लो। तो ये हुआ था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से, बिल्कुल ठीक है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से हुआ था कि वो बाध्य होगा। ठीक है, अगला है, भारतीय संविधान का कौन सा संशोधन मंत्रियों की संख्या को सीमित करता है? कौन सा संशोधन मंत्रियों की संख्या को सीमित करता है? ठीक है, अच्छा इसमें ना एक चीज और याद रखना, बयालीसवें में यह कहा गया कि वो क्या है, बाध्य है मानने के लिए। फिर इसके बाद जब फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ 1978 में, जब इंदिरा गांधी और प्रेसिडेंट के बीच में बहुत ज़्यादा जद्दोजहद चल रही थी, तो इसमें यह बोला गया कि प्रेसिडेंट एक बार पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, रीथिंकिंग के लिए लौटा सकता है, लेकिन अगर मंत्रिपरिषद उसको दोबारा भेज देती है तो फिर प्रेसिडेंट को क्या करना पड़ेगा, उस पर साइन करना पड़ेगा। यहीं से वीटो वाला जो कॉन्सेप्ट था वो थोड़ा क्या हो गया, लाइवली हो गया कि प्रेसिडेंट उस पर वीटो पावर का यूज कर सकता है। ठीक है, तो बयालीसवें चौवालीसवें से काफी ज्यादा इसमें वो किया गया था। हाँ, इसमें बताइएगा भाई, मंत्रियों की संख्या को मंत्रियों की संख्या को क्या कहता है? तो option number D ninety first amendment ये कहता है कि मंत्रियों की संख्या उस सदन की संख्या का 15% से अधिक नहीं होगी, 15% से अधिक नहीं होगी। चाहे विधानसभा की बात करें या लोकसभा की बात करें तो उसके 15% से अधिक नहीं होगी। कुछ ऐसे राज्य जो छोटे राज्य हैं वहां मंत्रियों की संख्या मिनिमम 12 रखी गई है। ठीक है, जहां छोटी विधानसभाएं हैं वहां पे मिनिमम कितनी रखी गई है? 12 रखी गई है। ठीक, अच्छा, अगला है कि भारत में कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तें नियत करने के लिए साक्ष्य है? तो नागरिकता कौन एक्वायर कर सकता है? Acquisition of citizenship in India, तो who is the component to fix condition? चुनाव आयोग, राष्ट्रपति, संसद या फिर संसद और राज्य की विधायिका सम्मिलित रूप से करती है? बताइए। तो कौन करता है इसमें बेटा? संसद करती है। आर्टिकल 11 के तहत पार्लियामेंट को यह पावर दी गई है कि वो नागरिकता संबंधी कानून में क्या कर सकती है? संशोधन कर सकती है, कमी बढ़ी कर सकती है। ठीक, अगला है संविधान सभा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है बताना है। ठीक है, कह रहा है कि यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी, it was not based on adult franchise, it was a result of direct voting, it was a multi party body, it had committees to work. ठीक, इसमें कार्य करने के लिए समितियां थीं, बिल्कुल सही है। यह बहुदलीय निकाय था, नहीं। यह प्रत्यक्ष मतदान था, नहीं, अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए थे। पहला और चौथा, इसके अंदर क्या हो जाएगा आंसर? पहला और चौथा हो जाएगा आंसर। ठीक, पहला और चौथा हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, अगला देखो, नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान सभा का सदस्य नहीं था। टीटी कृष्णामाचारी, टीटी कृष्णामाचारी, ठीक है, H C Mukherjee, B N Rao, K M Munshi. बताइए कौन इसमें से भारतीय संविधान सभा का सदस्य नहीं था? T T Krishnamachari, H C Mukherjee, B N Rao, K M Munshi. H C Mukherjee के बारे में मैंने आपको अभी बताया कि ये संविधान सभा के क्या थे? उपाध्यक्ष थे। टीटी कृष्णामाचारी और के एम मुंशी, ये लोग अभी आपने पढ़ा कि ये लोग जो है वो उसके मेंबर थे। तो B N Rao is the right answer. B N Rao कौन थे? बी एन राव भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे, ना कि संविधान सभा के सदस्य थे। अगला है मौलिक कर्तव्यों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा या से कथन सही है? ठीक, तो कह रहा मौलिक कर्तव्य संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क भाग चार क में या ए में शामिल हैं। मौलिक कर्तव्यों को फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया है। मौलिक कर्तव्य भारत में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को पूरे करने होंगे। और फिर कह रहा है ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार छह के द्वारा जोड़ा गया। बताओ कौन सा सही है बताना है, है? यहां लिखा है, अच्छा सही नहीं है, सॉरी सही नहीं है बताना है, सही नहीं है बताना है, सही नहीं है, सही नहीं है बताना है, सॉरी बेटा, कौन सा करेक्ट नहीं है बताना है। तो मौलिक कर्तव्य संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में, इक्यावन ए में पार्ट फोर ए में दिए गए हैं, बिल्कुल ठीक बात है। Fundamental duties have been inserted in the constitution by the forty second constitutional amendment seventy six, बिल्कुल ठीक बात है। अब यहां कह रहा है the fundamental duties have to be fulfilled by every person living in India. अब देखिए, आप भारत के नागरिक हैं तो being a citizen of India हम आपसे ये उम्मीद कर सकते हैं कि आप अपने कर्तव्यों को पूरा करेंगे, पर संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि अगर आप अपने कर्तव्यों को पूरा नहीं करेंगे तो आप पर कोई जो है वो क्या किया जाएगा, प्रक्रिया चलाई जाएगी, है। इस बात पे तो संविधान मौन है, है ना। तो तीसरी बात सही नहीं है। करना चाहिए ये बात सही है, पर आप करें ना करें इस पर संविधान मौन है, इस पर कॉन्स्टिट्यूशन में बात नहीं की गई है, ठीक। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया, ये बात सही है, पर दो हज़ार छह नहीं है, दो हज़ार दो है, तो ये वाली बात भी गलत हो गई। पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो तीन और चार सही नहीं होगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, तो निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है, नॉट करेक्टली मैच। समानता का अधिकार 14 से 18 तक है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 23-24 है, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, शिक्षा संबंधी अधिकार 29-30 है और स्वतंत्रता का अधिकार आपका 19 से 22। कौन सा सही नहीं होगा बताओ? बी कह रहे हो, बिल्कुल ठीक, ऑप्शन नंबर बी, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28 तक है, है ना। 23-24 क्या है? शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। जबकि समानता का अधिकार 14 से 18 और स्वतंत्रता का 19 से 22 है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार को हम अल्पसंख्यकों का अधिकार भी कहते हैं, अल्पसंख्यकों का अधिकार भी कहते हैं। ठीक, सिख लोग जो कृपाण रखते हैं, सिख लोग जो कृपाण रखते हैं वो वाला अधिकार जो है वो आर्टिकल 25 में दिया हुआ है। ठीक, आप अपने देश का झंडा फहरा सकते हैं, झंडा फहराने का जो अधिकार है, झंडा फहराने का अधिकार ये कौन से आर्टिकल में है? ये कौन से आर्टिकल में है झंडा फहराने का अधिकार? कि हम अगर चाहें तो अपने छत के ऊपर भारत का तिरंगा लहरा सकते हैं। इस पर पहले एक केस हुआ था, उस केस में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया कि ये अधिकारों के अंतर्गत आता है। कौन सा अधिकार है झंडा फहराने का अधिकार, पता है आपको? बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया इसलिए पूछ रहा हूं। झंडा फहराने का अधिकार कौन सा है? 18 से पहले वालों का क्या होगा जिन्होंने बीएड किया? अब देखते हैं बेटा, बातचीत तो चल रही है, देखते हैं क्या डिसीजन आता है, क्या होता है, क्या उसके अंदर होता है। तो शेरू बन्ना ने जवाब दे दिया है 19, अजमेरी कह रही है नहीं पता है, विक्रम मीना कह रहे हैं थर्टी वन बी, पच्चीस बाईस। ठीक है बेटा, नाइनटीन वन ये क्या है आपका? एक्सप्रेशन का अधिकार है ना, ये अभिव्यक्ति का एक क्या है, तरीका है। तो नाइनटीन वन में है, ये याद रखिएगा। इस ये वाला आपकी एससीईआरटी में है तो पूछा जा सकता है, ये बीपीएससी में आया हुआ है तो पूछा जा सकता है। अगला सवाल देखिए, संविधान के द्वारा निम्न में कौन सी संस्था मौलिक अधिकारों पर युक्ति संगत प्रतिबंध आरोपित कर सकती है? युक्ति संगत प्रतिबंध का मतलब होता है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन या सर्कमस्टेंशियल रिस्ट्रिक्शंस। हिंदी में इसको युक्ति युक्त निर्बंधन बोलते हैं, युक्ति युक्त निर्बंधन बोलते हैं। ठीक ठीक, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है संसद, सर्वोच्च न्यायालय, राष्ट्रपति या इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा जवाब? तो कौन लगा सकता है? संसद लगा सकती है ना भाई। जब आर्टिकल 352 इंपोज होता है तो उस समय एक कंडीशन होती है कि आर्टिकल 20 और 21 को छोड़कर बाकी सारे फंडामेंटल राइट क्या हो जाते हैं? सस्पेंड हो जाते हैं। ठीक, सस्पेंड हो जाते हैं। तो आपातकाल कौन लगाएगा? संसद लगाएगी ना। तो यह अधिकार किसके पास है? पार्लियामेंट के पास है। ठीक, किसके पास है? पार्लियामेंट के पास है। यह सवाल आप गलत करेंगे, इसीलिए मैं करा रहा हूं आपको। ठीक है, अगला देखिए, संविधान का वह खंड जो अंतरराष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के प्रति राज्य की जिम्मेवारी के बारे में बताता है, international peace and security, international peace and security या ग्लोबल पीस एंड सिक्योरिटी, ये कौन सा खंड बताता है? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, मौलिक कर्तव्य, प्रस्तावना या मौलिक अधिकार? बताइए कौन बताता है? स्टेट में अदर स्टेट वाले भर सकते हैं? हाँ भर सकते हैं। बताइए। बहुत बढ़िया, शाबाश। राज्य के नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत आर्टिकल 51, आर्टिकल 51, उसमें इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी की बात की है कि वो उसको बनाए रखने में क्या करे, मदद करे, हेल्प करे। ठीक, एक ऐसे व्यक्ति को जिसे अवैध रूप से हिरासत में लिया गया है, उसे मुक्त करने के लिए उचित न्यायिक निकाय द्वारा जारी किया गया लेख है, रिट है। ठीक है, a writ issued by the appropriate judicial body to set free a person who has been illegally detained. Article 22 ये कहता है, आर्टिकल 22 ये कहता है कि गिरफ्तार किए हुए व्यक्ति को 24 घंटों के अंदर मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा। अगर कोई व्यक्ति निवारक निरोध अधिनियम में में अगर कोई व्यक्ति गिरफ्तार है तो दो महीने के अंदर, टू मंथ के अंदर उसे ट्रायल के लिए ले जाना होगा। आप दो महीने से ज्यादा उसको सजा में नहीं रख सकते। फिर भी अगर किसी को इलीगली डिटेन किया गया तो आप उसकी तरफ से कोर्ट में केस फाइल करेंगे या अपील करेंगे, तो कोर्ट क्या करती है, रिट इशू करती है। ठीक, रिट आपके पांच तरह के होते हैं। ठीक है, सबसे पहले नंबर पे आता है हबीस कॉर्पस, जिसे कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण वो रिट है जिसमें अवैध रूप से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को, बंदी को प्रत्यक्षकरण करो, मतलब जो हमारा प्रिजनर है उसको सामने ले आओ। ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण। ठीक, उसके बाद दूसरा जो आता है वो क्या आता है, हबीस कॉर्पस के बाद आता है मैंडमस, यानी परमादेश, जिसमें कोर्ट जो है वो क्या करता है, वी कमांड, हम आदेश देते हैं। मैंडमस के बाद आता है क्या, प्रोहिबिशन, ठीक, प्रतिषेध जिसको बोलते हैं। प्रोहिबिशन के बाद आता है सर्शियोररी, जिसे हम क्या कहते हैं, उत्प्रेषण कहते हैं, जिसमें नीचे की कोर्ट में अगर कोई बात चल रही होती है तो उसे ऊपर की कोर्ट क्या कर लेती है, अपने पास बुला लेती है। और फिर आपका आता है क्यूओ वारंटो, अधिकार परीक्षा, जो किसी पदाधिकारी के लिए जारी किया जाता है, जिसमें उसकी, इसको पोस्टमार्टम भी बोलते हैं, कि उससे पूछा जाता है कि किस अधिकार से आपने ये पद ग्रहण किया है, तो उसको जस्टिफिकेशन देना होता है। किसी लोक अधिकारी को, पब्लिक सर्विस के व्यक्ति को ये चीज जारी हो सकती है। ठीक, तो ये पांच तरह के रिट होते हैं। इस पर रिट पर सवाल आएगा, रिट अवश्य से दोहरा के जाइएगा। ठीक, अगला देखिएगा 36 नंबर क्वेश्चन देखिए, लिस्ट वन है और लिस्ट टू है, एक तरफ अनुच्छेद है, एक तरफ उनके सामने संकेत दिए हैं किससे रिलेटेड है। 16, 32, 14, 17, उधर लिखा है कानून के समक्ष समानता, संवैधानिक उपचार, अस्पृश्यता अपराध है और सार्वजनिक रोजगार में समान अवसर। बताइए, मिलाइए जरा। तो सबिता समर जी, अगर ऐसी बात है तो आप मेरे से कांटेक्ट कर लीजिए, मैं आपकी परेशानी दूर कर दूंगा। ठीक है बेटा, टीजीटी एसएसटी का मेरा बैच ऑलरेडी चल रहा है, टीजीटी एसएसटी का बैच ऑलरेडी चल रहा है, ईएमआरएस और DSSSB का। ठीक, इसके अलावा जो बिहार एस्टेट का बैच है, बिहार एस्टेट का बैच है, उसकी इनरोलमेंट स्टार्ट हो गई है सोशल साइंस की, सोशल साइंस की। ठीक है, आप चाहो तो किसी भी बैच से जुड़ सकते हो, ये कोड लगा लेना वाई सेवन नाइन थ्री, ठीक है। चलो तो 16 क्या हो जाएगा? सार्वजनिक रोजगार में समान अवसर, ठीक है। 32 आपका क्या हो जाएगा? संवैधानिक उपचार। 14 हो जाएगा कानून के समक्ष समानता, और 17 हो जाएगा अस्पृश्यता का अंत, यानी पहले का डी, यहीं से आपको आंसर मिल जाएगा, डी बी ए और सी, ठीक है, डी बी ए और सी। अगला देखो, भारत के किस संविधान के किस भाग, भारत संविधान, भारतीय संविधान के किस भाग या भागों में आर्थिक न्याय को संविधान का लक्ष्य घोषित किया गया है? प्रस्तावना और मौलिक अधिकार, प्रस्तावना और नीति निर्देशक सिद्धांत, मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक सिद्धांत, प्रस्तावना, मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक सिद्धांत। बताइए क्या हो जाएगा correct answer? What should be the right answer? आप लोगों को कल मैंने कुछ वीडियोस बताई थी देखने के लिए, देखी वो? वर्ग एक से पांच वालों, वर्ग एक से पांच वालों, CTET की जो मेरी प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी इनकी मैराथन पड़ी है। दो इसकी है, दो इसकी है और एक इसकी है। ये पांच क्लास देख के जाना जरूर से, ठीक है, जरूर से देख के जाना, स्पीड में लगा के देख जाओ, ठीक। डायरेक्ट सवाल मिलेगा। प्रस्तावना और नीति निर्देशक सिद्धांत, प्रियम्बल एंड डायरेक्टिव प्रिंसिपल, इनमें बात कही गई है आर्थिक न्याय और संविधान के लक्ष्य की बात की गई है, ठीक है। क्लियर है भाई? नीति निर्देशक सिद्धांत में भी आर्थिक न्याय की बात है, समान कार्य के लिए समान वेतन आर्थिक न्याय है, ठीक है। और प्रस्तावना में भी कहा है कि हम अपने नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय देंगे, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा राज्य के नीति निदेशक तत्व से संबंधित नहीं है? नीति निदेशक तत्व से संबंधित नहीं है। समान न्याय और निःशुल्क कानूनी सहायता, नागरिकों के लिए समान कानूनी सहायता, कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण और राज्य की नियुक्तियों में भेदभाव का निषेध, prohibition of discrimination in state appointments. कौन सा डायरेक्टिव प्रिंसिपल का पार्ट नहीं है? कौन सा डायरेक्टिव प्रिंसिपल का पार्ट नहीं है? ध्यान से पढ़ना। हिस्ट्री का क्लास नहीं मिल रहा, कितनी देर का मैराथन है? अरे यार, हिस्ट्री की क्लास काहे नहीं मिल रही है? इतने सारे लोग जो है, यूट्यूब पे जाओ, ठीक, यहाँ पे सर्च कर लो teachers adda, सोच लो क्या इस देश का दुर्भाग्य देख लो टीचिंग का। टीचर्स डालने पे सबसे पहले जो सर्च आ रहा है वो आ रहा है टीचर्स डे डांस। अब और क्या ही दुर्भाग्य होगा इस देश का। तो teachers adda 24/7 आप जब डालते हैं, यहाँ पर आप जाते हैं मेन चैनल पे हमारे, तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, CTET वाली लिस्ट में जाइए, तीसरे नंबर पे है, उसमें तीसरे नंबर पे मेरी आपको मैराथन मिल जाएगी, ठीक। और इस मैराथन के अंदर आपको हिस्ट्री की दो क्लासेस दिख जाएंगी, एक एट्थ क्लास की और एक उसके अलावा आपको क्लास दिख जाएगी ये वाली, ठीक। ये वाली क्लास आप लोग ज़रूर से देख के जाइएगा, ठीक है। ये लगभग ढाई घंटे की क्लास है, 1.25 की स्पीड पर लगा लीजिएगा, इसको ज़रूर से देख के जाइएगा, ठीक। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आप लोग सोच रहे होंगे कैसे, तो आर्टिकल नंबर 16 क्या कहता है कि जाति, धर्म, लिंग, जन्म स्थान इत्यादि के आधार पे भेदभाव नहीं होगा, और 16 में वही भेदभाव आपको किसमें बताता है, नौकरियों में या नियोजन में भेदभाव नहीं किया जाएगा। जबकि समान और निःशुल्क कानूनी सहायता 39 ए के अंदर दिया हुआ है। नागरिकों के लिए समान कानूनी संहिता यूनिफॉर्म सिविल कोड आपका दिया हुआ है आर्टिकल 44 में, यह अभी न्यूज में भी चल रहा है, पूछा भी जा सकता है। कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथक्करण ये आपका दिया हुआ है आर्टिकल नंबर 50 में, ठीक। किसमें दिया हुआ है? आर्टिकल नंबर 50 में। क्लियर है? चलिए अगला देखिएगा, निम्नलिखित में किस रिट का शाब्दिक अर्थ होता है वी कमांड? हम आदेश देते हैं या वी ऑर्डर, वी कमांड होना चाहिए था, वी कमांड, ठीक। हम आदेश देते हैं, परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, प्रतिषेध या अधिकार परीक्षा। बताओ, अभी बताया आपको। ये जज कोई भी मतलब कोर्ट इशू करता है, ये बात याद रखना, कोर्ट इशू करता है। किसे इशू कर सकता है? तो किसी अधिकारी को कर सकता है, अधीनस्थ न्यायालय को कर सकता है, ठीक है, सरकार को कर सकता है। तो कोर्ट जो है वो कोर्ट टू कोर्ट भी इशू होता है, कोर्ट टू कोर्ट भी इशू होता है, ठीक। प्रोहिबिशन, सर्शियोररी और आपका मैंडमस, ये वो हैं जो कोर्ट टू कोर्ट इशू हो सकते हैं, न्यायालय से न्यायालय को जारी किए जा सकते हैं, ठीक है, न्यायालय से न्यायालय को जारी किए जा सकते हैं। मैं अच्छा कमेंट बॉक्स में पिन करा दूंगा मैराथन, ठीक। तो आंसर हो जाएगा मैंडमस, आंसर क्या हो जाएगा? मैंडमस। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में किस अधिकार का वर्णन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान के हृदय और आत्मा के रूप में किया है? अब इन सब पे ज्यादा समय मत लीजिए। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संपत्ति का अधिकार मूल संविधान में था, मूल संविधान में था और फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978 से हटा दिया गया, हटा दिया गया। और इसको हटा के अब क्या कर दिया गया, आर्टिकल 300 ए में एक लीगल राइट बना दिया गया है। क्या बना दिया गया है? लीगल राइट बना दिया गया है, वैधानिक अधिकार बना दिया गया है। तो ये क्या हो जाएगा? Right to constitutional remedies. अगला है, भारतीय संविधान के किस भाग और अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो कौन से में किया गया है? तो भाग चार क और अनुच्छेद इक्यावन क में, पार्ट फोर ए और आर्टिकल फिफ्टी वन ए में पढ़ चुके हो, ये ये अभी पढ़े हो, है ना, ये अभी पढ़े हो। नेक्स्ट देखो, भारत में प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण और सुधार करना। ये कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? The above statement is mentioned in which article of the Indian Constitution? It shall be the duty of every citizen of India to protect and improve the natural environment. बताओ 42 नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए। देखो इस सवाल में हमेशा गलती होती है, तुम देख पा रहे हो कुछ लोग बी बोल रहे हैं, कुछ लोग सी बोल रहे हैं। अब अगर सवाल को ध्यान से पढ़ोगे तो तुम आराम से जवाब निकाल लोगे। सवाल में ही जवाब छिपा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा। अब अब आप एक बात बताइए, अगर नागरिक का कर्तव्य लिख दिया गया, अगर ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन लिख दिया गया, इसका मतलब ये मौलिक कर्तव्य की बात हो गई। और अगर मौलिक कर्तव्य की बात हो गई तो ये भी ऑप्शन बाहर हो गया, ये भी ऑप्शन बाहर हो गया, ये भी ऑप्शन बाहर हो गया, आपको आपका आंसर मिल गया। अगर इसी सवाल में मैं लिख देता कि राज्य का कर्तव्य होगा, अगर इसी सवाल में मैं लिख देता कि राज्य का कर्तव्य होगा, तब इसका जवाब क्या हो जाता? ये वाला हो जाता। तब सेम सवाल का जवाब क्या हो जाता? ये वाला हो जाता। आई बात समझ में? और आर्टिकल 21 कौन जवाब दे रहा है भाई? ये मौलिक अधिकार है, ये नागरिकों का अधिकार है, ठीक। यहां पर पूछ रहा है कर्तव्य, क्लियर है? इसमें हमेशा गलती करते हैं, गलत मत करना, ठीक है। तो answer to this question is 51 A. अगला देखो, भारतीय संविधान में निम्नांकित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है? कौन सा मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है? धर्म, प्रजाति, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर विभेद से सुरक्षा, यानी protection for discrimination on the grounds of religion, race, caste, sex, place of birth. फिर कह रहा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, विधि के समक्ष समानता और धर्म की स्वतंत्रता, केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त, केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त। नहीं प्रशांत जी, बस दो चीजें देखनी होती है। अगर राज्य का कर्तव्य पूछा जाए तो 48 ए हो जाएगा, क्योंकि सेम बात है दोनों आर्टिकल में, पर नागरिक का कर्तव्य पूछा जाएगा तो 51 ए हो जाएगा, है ना। बताइए। देखो आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30, ये वो आर्टिकल्स हैं, ये वो मौलिक अधिकार हैं जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं, केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। मोटे मोटे तौर पे, बहुत बारीकी में नहीं जा रहा हूं, ठीक है। 15, 16, 19 और अल्पसंख्यकों का अधिकार, और ये वाला किसके अंदर है? आर्टिकल 15 के अंदर है, ठीक। बाहर से जो व्यक्ति आया है, हम इस चीज का अधिकार उसको नहीं देते हैं, ना ही हम उसको अपने यहां नौकरी देने के समय ये बात करेंगे, लेकिन उसको भी शोषण के विरुद्ध अधिकार का मौलिक अधिकार है कि हम उसका शोषण थोड़ी ना करने लगेंगे, वो भारत आएगा तो उसको भी जीवन का अधिकार है, उसको भी लॉ के अगेंस्ट इक्वालिटी मिलेगी। अजमल आमिर कसाब को ट्रायल इसलिए नहीं दिया गया था कि उसको बचाना चाह रहे थे, ट्रायल इसलिए दिया गया था कि एक सही जो देश होता है, एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल रूलिंग कंट्री होती है, उसमें फेयर ट्रायल हर व्यक्ति का अधिकार होता है। इसका मतलब ये था कि अगर हम अजमल आमिर कसाब को भी वो फेयर ट्रायल देंगे तो उसे हम ड्यू प्रोसीजर ऑफ लॉ के तहत हमने फांसी दी, तो कल को हमारे ऊपर कोई उंगली नहीं उठा सकता कि हमने उसको ड्यू प्रोसीजर नहीं दिया, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक। अगला देखो, किस वर्ष सूचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था? किस वर्ष सूचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था? In which year the right to information act was passed? सूचना का अधिकार पारित हुआ था 2001, 4, 5, 2002। बताइए।
क्या हो जाएगा जवाब? 2005। डेट याद है तो डेट याद रखिएगा, ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर 2005 से पूरे देश में लागू हो गया। ठीक, उससे पहले ये 12 मई को संसद में पास हुआ था। जून में, मेरे को डेट नहीं याद आ रहा है, उसको राष्ट्रपति से अनुमति मिल गई थी। 12 मई इसलिए याद है क्योंकि मेरा बर्थडे पड़ता है उस दिन। ठीक, अगला देखिए, निम्न में से कौन सा राज्य का नीति निदेशक तत्व सिद्धांत, राज्य का नीति निदेशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया? ग्राम पंचायतों का संगठन, गोवध निषेध, मुफ्त निःशुल्क कानूनी सहायता और समान नागरिक संहिता। तो कौन सा बाद में जोड़ा गया है? राज्य का नीति निदेशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया। ठीक, बताओ। तो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में ग्राम पंचायतों का संगठन आर्टिकल 40 में था। ठीक, गोवध निषेध की जो बात कही गई थी वो आर्टिकल 48 में थी। ठीक, 48 में थी। और मुफ्त निःशुल्क कानूनी सहायता यह है आर्टिकल 39 ए में। ठीक है, और समान नागरिक कानूनी संहिता ये था आर्टिकल 44 में। तो इसमें ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में था। इसको कब जोड़ा गया है? इसको जोड़ा गया है फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से। इसमें क्या कहा गया कि अगर कोई व्यक्ति, उसके पास इतने संसाधन नहीं है कि वो अपने लिए एडवोकेट रख सके, वकील रख सके, तो सरकार उसको क्या करेगी, एक वकील मुहैया कराएगी, जिसे हम पीपी कहते हैं, पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहते हैं, सरकारी वकील कहते हैं। माइंड इट कि हर व्यक्ति को अपने लिए वकील करने का अधिकार है, यह बात आर्टिकल 22 में बोली गई है। हर व्यक्ति को वकील रखने का अधिकार है, अपने लिए वकील रखने का अधिकार है, यह बात बोली गई किसमें? आर्टिकल 22 में। और अगर उसके पास वकील रखने की संसाधन नहीं है, पैसा नहीं है, हैसियत नहीं है, जानकारी नहीं है, तो आर्टिकल 39 कैपिटल ए कहता है कि ऐसे व्यक्ति को सरकारी वकील दिया जाए, सरकार वकील मुहैया कराए। ठीक है, चलो अगला देखो, भारत में मौलिक अधिकारों का संरक्षक है, बताइए। भारत में मौलिक अधिकारों का संरक्षक है, the guardian of fundamental rights in India, न्यायपालिका, कार्यपालिका, संसद, संविधान। सरकारी वकील तो और बेकार होते हैं। अब ये तो वकील पर डिपेंड करता है। हमारे साले साहब हैं, पीपी हैं दिल्ली में, बवाल मचा के रखे हुए हैं, तो आदमी पर डिपेंड करता है ना। <clears throat> भारत में मौलिक अधिकारों का संरक्षक है न्यायपालिका, कार्यपालिका, संसद, संविधान। संरक्षक किसे कहा जाता है? <clears throat> संरक्षक किसे कहा जाता है? तो न्यायपालिका को कहा जाता है, प्रोटेक्टर ऑफ जुडिशरी। जुडिशरी की जो भूमिका होती है, जो रोल होता है, वो क्या होता है? कानून की रक्षा करना, कानून की रक्षा करना, विवादों का निपटारा करना, विवादों का निपटारा करना, डिस्प्यूट रिजॉल्व करना, है ना। और क्या होता है? मौलिक अधिकारों की रक्षा तथा क्रियान्वयन, इन्फोर्समेंट भी वही करते हैं, क्रियान्वयन भी वही करते हैं, ठीक है। मौलिक अधिकारों की रक्षा और क्रियान्वयन। और फिर अंत में क्या आ जाता है? न्यायिक समीक्षा, जुडिशियल रिव्यू का काम भी वही करते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष। बताइए, What should be the right answer? What should be the right answer? संयुक्त अधिवेशन तो अध्यक्षता करता है लोकसभा का अध्यक्ष। एक चीज याद रखना, संयुक्त अधिवेशन बिल डिस्प्यूट जब हो जाता है तब होता है, जब किसी विधेयक पर विवाद हो जाए, और कैसे विधेयक पर? साधारण विधेयक पर, और किसी पे नहीं, साधारण विधेयक पर केवल, ठीक है। सिंपल बिल पे, सिंपल बिल पे, ऑर्डिनरी बिल पे, सिंपल बिल पे ही होता है, ठीक। संयुक्त अधिवेशन को बुलाता कौन है? संयुक्त अधिवेशन को बुलाने का अधिकार, बुलाने का अधिकार, ठीक। और जब ये बुलाएगा तो आप ये नहीं कह पाओगे कि बुलाता है मगर जाने का नहीं, जाना पड़ेगा, क्योंकि कौन बुलाता है? राष्ट्रपति, ठीक। तो बुलाने का अधिकार किसके पास है? ज्वाइंट सेशन को प्रेसिडेंट के पास। और उसकी प्रेसाइडिंग कौन करता है, अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। किस पर होता है? साधारण विधेयक पर होता है, सिंपल बिल पे होता है। अगला देखो, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची को किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया? आइडिया ऑफ कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक, idea of concurrent list, idea of concurrent list कौन से संविधान से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया से, बिल्कुल ठीक है, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। आयरलैंड से क्या लिया गया है? डीपीएसपी, ठीक। संयुक्त राज्य अमेरिका से पढ़ी लियो, ब्रिटेन से पढ़ी लियो। आयरलैंड से राज्यसभा में जो बारह लोगों को मनोनीत किया जाता है वो भी वहीं से लिया गया है, ठीक है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में किन देशों में, वर्ग नौ दस वालों ध्यान दीजिए, आपसे सवाल पूछा जाएगा ये, निम्नलिखित में से किन देशों में अवशिष्ट शक्तियों राज्यों इकाइयों में अंतर्निहित है? अवशिष्ट शक्तियां राज्यों में निहित हैं। रेसिड्यूरी पावर किसके पास है? रेसिड्यूरी पावर्स किसके पास है? स्टेट्स के पास है, स्टेट्स के पास है। कौन से देश हैं वो? संयुक्त राज्य America, Bharat, Switzerland, Australia. One and three, three and four, one and four, one three four. बताइए सर जी, आपसे ही केवल हिस्ट्री, जियो पॉलिटी, पीआरटी और टीजीटी के लिए पढ़ना हो तो कौन सा कोर्स परचेस करना होगा? यार ज्योग्राफी तो मैं बस CTET में पढ़ा दिया था, मैं ऐसे पढ़ाता तो हूँ नहीं ज्योग्राफी, ठीक रे, ठीक है भाई। बाकी पीआरटी के लिए तो CTET के बैच में भी पढ़ सकते हो, HTET वाला पढ़ लेना अभी। तो आंसर क्या हो जाएगा? भारत में है नहीं, क्योंकि भारत में किसके पास है? केंद्र के पास है। भाई संघवाद का मतलब मैंने आपको बताया था, फेडरलिज्म का मतलब मैंने आपको बताया था ना कि फेडरलिज्म का मतलब CTET में तो चलो हमने पढ़ा था कि फेडरलिज्म का मतलब है एक से ज्यादा स्तर पे सरकारों का होना, पर फेडरलिज्म का मतलब यह है कि हमारे यहां क्या है कि कोई अगर सब्जेक्ट है तो इस पर लॉ बनाने का राइट सेंटर के पास भी है और स्टेट के पास भी है। कुछ सब्जेक्ट हैं जिस पे लॉ बनाने का राइट किसके पास है? सेंटर के पास। और कुछ सब्जेक्ट हैं जिस पे लॉ बनाने का राइट किसके पास है? स्टेट के पास है। और कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिस पर लॉ राज्य भी बना सकता है और सेंटर भी बना सकता है, पर इसमें अगर किसी बात पर कोई विवाद होता है या कोई विवाद की स्थिति उत्पन्न होती है तो हमारे यहाँ जो वो शक्ति है, अंतिम निर्णय की शक्ति, वो सेंटर के पास है, जिसे हम कहते हैं अवशिष्ट शक्ति। या कोई ऐसा सब्जेक्ट आ जाए, ध्यान से सुनिएगा इस बात को, कोई ऐसा विषय आ जाए जैसे आईटी, भारत का संविधान जब बना था तब तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं आई थी, तो ऐसा विषय जो संविधान में वर्णित नहीं है और अब उस पर कानून बनाने की आवश्यकता पड़ रही है, तो भी हमारे यहाँ किसको यह अधिकार दिया गया है? सेंटर को। लेकिन यूएसए में, स्विट्जरलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में ऐसा नहीं है। वहां पर यह जो रेसिडरी पावर है वो राज्यों के पास है। इसीलिए संघवाद में, फेडरलिज्म में दो वर्ड इस्तेमाल होते हैं, एक वर्ड होता है फेडरल और एक वर्ड होता है यूनियन। इसमें से हमारे संविधान के लिए क्या शब्द यूज किया गया है? यूनियन। क्या बोला गया आर्टिकल वन में? India that is Bharat, India जो कि क्या है, भारत है, is a union of state बोला गया है, राज्यों का संघ बोला गया है। तो हमारे यहां थोड़े लक्षण इसके हैं, थोड़े लक्षण इससे हैं, इसलिए भारतीय राज्य को हम क्या कहते हैं? क्वासी फेडरल स्टेट कहते हैं। पढ़ाए थे ना भाई एप्लीकेशन वालों, बोलो हाँ या ना। अर्ध संघात्मक राज्य कहते हैं। क्या कहते हैं? अर्ध संघात्मक राज्य कहते हैं। जीएसटी का और आरटीई का एग्जाम्पल देकर समझाया भी था, राइट टू एजुकेशन और जीएसटी का एग्जाम्पल देकर समझाया भी था, ठीक। तो answer to this question is एक, तीन और चार। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? चलो अगला देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। भारत में वित्तीय व्यवस्था को केंद्र एवं राज्य स्तरों पर किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? वित्तीय व्यवस्था को केंद्र और राज्यों के स्तर पे भारत का महान्यायवादी, संसद की वित्तीय समितियां, भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक या फिर उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा जवाब? जो फाइनेंशियल स्टेटस होती है वो कौन कंट्रोल करता है, मतलब उसका ऑडिट वॉडिट देखने का काम किसका होता है? इसको बोलते हैं गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स, ठीक। क्या बोलते हैं? गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स, है ना, जनता के बटुए का रक्षक बोलते हैं। कौन है ये व्यक्ति? भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, जिसको हम कैग बोलते हैं। आर्टिकल 148 में कैग के बारे में बताया गया है, 148 से 151 तक है ये, ठीक है। राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है और ये क्या करता है? ऑडिट करने का काम करता है वित्तीय लेन देन को। अभी आपने देखा भी होगा कि कैग ने बोला है कि कुछ कुछ घोटाले हुए हैं।
ठीक, भारत में सिक्किम का विलय किस वर्ष हुआ था? एक बार स्टेट्स को जरूर देख के जाइएगा कि बिहार राज्य कब बना, बिहार राज्य असम से अलग कब हुआ, सॉरी उड़ीसा से कब अलग हुआ, कब एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना हुई बिहार की, और बाकी के जो स्टेट बने मुंबई और गुजरात कब अलग हुए, सिक्किम कब बना, इस पे सवाल आ जाता है कभी कभार। What should be the right answer? Sikkim का विलय कब हुआ? सिक्किम का विलय कब हुआ भाई? तो 1975 में सिक्किम 22वां राज्य बना था, ट्वेंटी सेकेंड स्टेट बना था। ठीक है, अगला देखो, केंद्र तथा राज्यों के मध्य विवादों के अंतर्गत क्या होता है भाई? केंद्र और राज्यों के मध्य विवादों के अंतर्गत क्या होता है बताइए? केंद्र और राज्यों के मध्य विवादों के अंतर्गत क्या हुआ? ठीक है, परामर्श क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है ये, अंडर कंसल्टेटिव जुरिस्डिक्शन, अपीलीय क्षेत्राधिकार, संवैधानिक क्षेत्राधिकार या फिर प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन। तो याद रखिएगा कि केंद्र और राज्य के मध्य का जो विवाद है, केंद्र और राज्य के मध्य का जो विवाद है वो किसमें आता है? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आता है, क्योंकि ये कहां सुना जाता है? सर्वोच्च न्यायालय में सुना जाता है। सर्वोच्च न्यायालय कई तरह के मामले सुन सकती है, centre versus state, state versus state, ठीक, फंडामेंटल राइट के मामले भी सर्वोच्च न्यायालय में सुने जा सकते हैं, और ये सब किस में आते हैं? ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में आते हैं। ठीक है, और परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार जो है ये इसमें आता है आपका आर्टिकल 143, जिसमें यह कहा गया है कि प्रेसिडेंट अगर चाहे तो सुप्रीम कोर्ट से किसी मुद्दे पर एडवाइस ले सकता है, हालांकि ये एडवाइस उसके ऊपर बाउंड नहीं होगी। तो राष्ट्रपति बाध्यकारी नहीं है कि वो सुप्रीम कोर्ट की सलाह मानेगा ही मानेगा, उसका मन होगा तो मानेगा, नहीं मन होगा तो नहीं मानेगा। ठीक, अगला सवाल देखो, संसदीय सरकार में कार्यपालिका की वास्तविक शक्ति किसमें निहित है? संसदीय सरकार में कार्यपालिका की वास्तविक शक्तियां किसमें निहित हैं? In a parliamentary government the real powers of the executive are vested in. वास्तविक शक्ति किसके पास होती है?
HTET में कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने को मिले, मतलब मैं क्या पढ़ाऊंगा ये पूछ रहा हूँ या हमारे यहाँ कौन से सब्जेक्ट हैं? बिल्कुल मत डरो यार, बिल्कुल मत डरो, आप लोग बहुत बढ़िया पेपर करके आओगे। CTET में इतने लोग डर रहे थे, किए ना अच्छा पेपर, ठीक है। सुनो सुनो बांगड़ू दासों बात सुनो, अगर पूछा जाएगा एक्चुअल पावर, एक्चुअल पावर्स, अगर पूछा जाएगा एक्चुअल या real powers of the executive are vested in, तो हमेशा याद रखना आंसर क्या होगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। क्यों? राष्ट्रपति जो होता है ये कौन होता है? आर्टिकल 53 क्या कहता है कि हमारे देश में एक प्रेसिडेंट होगा और वो क्या होगा, एग्जीक्यूटिव हेड होगा। क्या होगा? एग्जीक्यूटिव हेड होगा, कार्यपालिका का, कार्यपालिका का प्रमुख होगा, ये बात कही जाती है। पर ये कार्य कैसे करेगा? तो ये कार्य करेगा मंत्री परिषद की सलाह पर। ये कार्य कैसे करेगा? मंत्री परिषद की सलाह पर कार्य करेगा। तो वास्तविक शक्ति किसके पास होती है? मंत्री परिषद। और इस मंत्री परिषद का जो हेड होता है या जो लीडर होता है वो कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होता है। पर यहां पर हम इसे नहीं चुनेंगे क्योंकि संविधान में यह बात लिखी है कि मंत्री परिषद की सलाह पे कार्य करेगा। ठीक, अगला देखो, 1960 में द्विभाषी राज्य बंबई को विभाजित कर दिया गया दो राज्यों में, किसके किसके बीच में? गुजरात और मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र गोवा, महाराष्ट्र मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। क्या हो जाएगा आंसर? अब जब आप यही मान लिए रसगुल्ला जी तो, तो फिर कुछ नहीं हो सकता। कब से UPTET का क्लास लेंगे? शुरू करेंगे जल्दी जल्दी स्टार्ट करेंगे, एक तारीख से देखो शायद स्टार्ट कर देंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा? ई। अरे कौन सी जवाब दे रहा है यार? द्विभाषी राज्य था बंबई, इसमें मराठी बोलने वाले थे और गुजराती बोलने, अब ये सब सवाल गलत करोगे तब तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो मराठी बोलने वालों के लिए महाराष्ट्र बना दिया गया और गुजराती बोलने वालों के लिए गुजरात बना दिया गया, तो ई हो गया ऑप्शन। ठीक, बीपीएससी का सवाल है ये। अगला देखो, राष्ट्रपति का रिक्त स्थान कितने दिनों में भरा जाना चाहिए? 90 दिन, एक वर्ष, छह माह, संसद द्वारा निर्धारित समय में। The vacancy of the office of president should be fulfilled in, कितने दिनों में भरा जाना चाहिए?
आपकी योग्यता एक कागज तय नहीं करेगा। मैं मानता हूं राह मुश्किल है, पर ऐसा नहीं है कि राह खत्म हो जाए। ठीक, बैठिए, विचार कीजिए। कोई भी चीज़ रातों रात नहीं होती है, प्रक्रिया होती है किसी चीज़ की और प्रक्रिया समय लेती है। ठीक, छः महीने में। ठीक, एक चीज़ याद रखना, जहां भी इस तरह का सवाल आ जाए जहां पे तुमको दिख रहा हो कि छः महीना चुनना है, ठीक है, महीने में चुनना है, कितने महीने में, तो 90% ऑफ द टाइम छः माह वाला आंसर सही होता है। और दिन वाला अगर पूछा जाए तो दिन का ऑप्शन दिया हो तो 90% ऑफ द टाइम 14 दिन वाला आंसर क्या होता है, सही होता है। इन मैम अब तो माइनस मार्किंग हटा ली गई है, तो अगर मान लो ऐसा कोई सवाल आ जाए, तुम नहीं पढ़े हो पर तुमको दिख रहा है कि संसद के दो सेशन के बीच में अधिकतम कितने महीने का गैप हो सकता है, तो तुम्हें दिख रहा है तीन महीना, चार महीना, छः महीना, दस महीना, तो छः महीना आंसर हो जाएगा। ठीक, एक मंत्री अगर हट जाता है तो उसे कितने दिनों के अंदर जो है वो आ, मतलब कोई बाहर का व्यक्ति अगर लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य नहीं है, उसको मंत्री बनना है तो मैक्सिमम कितने दिनों के अंदर उसको जो है वो सदस्य बन जाना चाहिए, छः महीना। ठीक, राष्ट्रपति आपातकाल लगाता है, कहीं पर राष्ट्रपति शासन लगाता है, तो एक बार में कितने महीने के लिए लगना चाहिए, छः महीना। ठीक है, आगे बात समझ में, तो छः महीना चूज कर लेना, सही हो जाएगा आंसर। अगला देखो, भारत जैसे लोकतांत्रिक प्रणाली में न्यायिक समीक्षा की शक्ति की जरूरत क्यों है? न्यायिक समीक्षा की शक्ति की जरूरत क्यों है? न्यायपालिका को शक्ति देने के लिए, विधायिका को सशक्त करने के लिए, शासनात्मक सत्ता की शक्ति पर अंकुश लगाने के लिए, ठीक है, और मौलिक अधिकारों को निष्फल करने के लिए या संविधान की सर्वोच्चता के सिद्धांत को बनाए रखने के लिए। तो क्यों है? तो लोकतांत्रिक प्रणाली में न्यायिक समीक्षा इसलिए जरूरी होती है, न्यायिक समीक्षा में दो चीजें आती हैं, ठीक। एक मैंने बताया कि अपने ही निर्णय की समीक्षा करना, अपने ही निर्णय की समीक्षा करना, पढ़ा चुका हूं ये आपको CTET में, निर्णय की समीक्षा करना। और दूसरा क्या है, अगर संसद कोई कानून पास करे और ऐसा लग रहा हो कि ये अनलॉफुल एक्ट है, ये कानून सही नहीं बना है, संविधान के आधारभूत ढांचे का उल्लंघन करता है, तो न्यायपालिका को अधिकार है कि वो ऐसे कानून को क्या कर सकती है, रद्द कर सकती है। इसका मतलब संविधान की सर्वोच्चता को बनाए रखने के लिए न्यायिक समीक्षा की आवश्यकता की गई है। ठीक है, अगला देखिएगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? भारत के संविधान के अनुसार राज्यसभा को कौन सी विशेष शक्तियां प्रदान की गई हैं? राज्यसभा को कौन सी विशेष शक्तियां प्रदान की गई हैं? किसी राज्य का नाम बदलने या किसी राज्य के मौजूदा राज्य में क्षेत्र परिवर्तन करने के लिए, राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया में संशोधन और राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति के बाद के पेंशन निर्धारित करने के लिए, एक अध, एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं को बनाने और राज्य सूची पर सूचीबद्ध विषयों पर कानून बनाने के लिए संसद के अधिकार को पारित करने के लिए, निर्वाचन आयोग के कार्यों का निर्धारण करने के लिए, या फिर संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का निर्धारण करने के लिए। तो राज्यसभा को अधिकार क्या है कि अगर एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं को बनाया जा रहा है, ऑल इंडिया सर्विसेज बनाई जा रही है, तो फिर उसमें राज्यसभा की सहमति आवश्यक है। यहां पर राज्यसभा की सहमति क्या है? आवश्यक है। यहां वो नहीं हो सकता कि पुनर्विचार के लिए लौटाएगा और आप वापस कर दोगे, नहीं, उसका कंसेंट मिलना कंपलसरी है, ठीक है। और उपराष्ट्रपति को लेकर कोई बिल होगा तो भी क्या होगा, उसका कंपलसरी माना जाएगा। स्टेट लिस्ट का कोई सब्जेक्ट हो या फिर ऑल इंडिया सिविल सर्विसेज हो या फिर वाइस प्रेसिडेंट की पावर या वाइस प्रेसिडेंट के रिलेटेड कोई बात हो तो। निम्नलिखित में से भारत के राष्ट्रपति की सही चुनाव प्रक्रिया क्या है? जो ज्यादा मत पाएगा वह जीत जाएगा, आम सहमति है, नामांकन है, निर्वाचक मंडल के सदस्यों के द्वारा परोक्ष रूप से चुना जाता है या फिर प्रत्यक्ष चुनाव होता है। बताइए। किसी को नर्वस फील नहीं हो रहा, मेरे बच्चों को नर्वस फील नहीं होता, टेंशन ना लो, जहाज बना देंगे सब पेपर का, टेंशन मत लो आप। बताइएगा। <clears throat> तो क्या होता है, निर्वाचक मंडल के द्वारा उनका चुनाव किया जाता है ना, प्रत्यक्ष चुनाव हम थोड़ी ना करते हैं चुनाव, तो निर्वाचक मंडल होते हैं। और राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल होता है, जो इलेक्टोरल कॉलेज होता है, प्रेसिडेंट का जो इलेक्टोरल कॉलेज होता है, उसमें कौन होते हैं? राज्यसभा के सदस्य और लोकसभा के सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, सब मिलके चुनते हैं ना। और Delhi and Puducherry and Jammu and Kashmir की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, ठीक। ये सब मिलके क्या बनाते हैं? निर्वाचक मंडल बनाते हैं। फिर भारत के राष्ट्रपति का चुनाव होता है और चुनाव जो होता है वो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, एकल संक्रमणीय मत, एकल संक्रमणीय मत द्वारा और आनुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा, आनुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा रेशियो प्रोपोर्शनेट सिस्टम होता है, उसके आधार पर प्रेसिडेंट का क्या होता है, चुनाव होता है। ठीक, अगला सवाल देखिए, किस संस्था को हाउस ऑफ एल्डर्स के रूप में संदर्भित किया जाता है? हाउस ऑफ एल्डर्स के रूप में संदर्भित किया जाता है। ठीक, ये छत्तीसगढ़ का आया हुआ सवाल है। ठीक है, बिहार की तरह छत्तीसगढ़ में भी कई बार ई ऑप्शन तक दे देते हैं। तो हाउस ऑफ एल्डर्स किसे कहते हैं? हाउस ऑफ एल्डर्स किसे कहते हैं? ठीक है, हाउस ऑफ एल्डर्स किसे कहते हैं? ठीक, इसको हाउस ऑफ स्टेट्स भी कहते हैं, इसे काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहते हैं, काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहते हैं, इसे अपर हाउस भी कहते हैं। अपर हाउस क्यों कहा जाता है? अपर हाउस इसलिए कहा जाता है because it's never dissolve, because it's never dissolve, ठीक, कभी भंग नहीं होती। काउंसिल ऑफ स्टेट कहते हैं क्योंकि इसके प्रतिनिधि राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए राज्यों की परिषद भी कहा जाता है। तो ये क्या हो जाएगा answer? Rajya Sabha. Answer to this question is Rajya Sabha. Clear? चलो अगला सवाल देखो, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प उच्च न्यायालय तथा सर्वोच्च न्यायालय दोनों के अधिकार क्षेत्र में होता है? निम्नलिखित में कौन सा विकल्प उच्च न्यायालय तथा सर्वोच्च न्यायालय दोनों के अधिकार क्षेत्र में होता है? केंद्र और राज्यों के मध्य का विवाद, मौलिक अधिकारों का संरक्षण, संविधान के उल्लंघन के विरुद्ध संरक्षण, दो राज्यों के मध्य का विवाद। बताइए। और एक से पांच वालों पॉलिटी में ये सब के लिए मत परेशान होना कि सर बिहार का पॉलिटी, बिहार का पॉलिटी, पांच छह तरीके के सवाल हैं। अगर बिहार से स्पेशली उनको पूछना होगा तो पांच छह तरीके के सवाल में से कोई एक आ जाएगा। पहला, बिहार में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, राज्यसभा की कितनी सीटें हैं। इसमें बहुत ज़्यादा कठिन करना चाहेंगे तो जब झारखंड बिहार एक साथ था तब कितनी सीटें थीं और अभी कितनी सीटें हैं, बहुत कठिन सवाल बनाना चाहेंगे तो ये बना देंगे। बिहार के पंचायती राज में पचास परसेंट महिलाओं का आरक्षण है, कब उसका बिल आया था ये पढ़ के चले जाना, ठीक है। सात हज़ार की आबादी पे वहाँ पे एक ग्राम पंचायत बन जाती, ये इंपॉर्टेंट बात है। इसी तरह से ऊपर के लेवल पे तो ये वैसे भी वर्ग नौ दस में आएगा। वर्ग नौ दस को मैंने पढ़ा रखा है न पंचायत अधिकारियों के बारे में, और वो पंचायत दल जिसका वो लीडर किस नाम से जाना जाता है, ये सब वाले सवाल। हल्का कर्मचारी पे सवाल आ सकता है, जिसको तुम पटवारी कहते हो, बिहार में उसी को क्या कहते हैं, हल्का कर्मचारी कहते हैं, ठीक है। दस लाख की आबादी वाला एक शहर है, कितने नगर निगम हैं, क्या है, ये सब हम पहले ही आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है।
तो दोनों के अधिकार क्षेत्र में आता है मौलिक अधिकारों का संरक्षण। उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों का संरक्षण करता है आर्टिकल 226 में, और सर्वोच्च न्यायालय करता है मौलिक अधिकारों का संरक्षण आर्टिकल 32 में। ठीक, आर्टिकल 32 में करता है। यहां पर दो बातें जान लीजिए। पहली बात, जब आपातकाल लगा होता है, जब आपातकाल लगा होता है और 20 और 21 को छोड़कर बाकी सारे फंडामेंटल राइट हटा दिए जाते हैं, सस्पेंड कर दिए जाते हैं, तो 32 भी क्या हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में आप सर्वोच्च न्यायालय में नहीं जा पाएंगे। तो ऐसी स्थिति में लोगों के मौलिक अधिकार का उल्लंघन ना होने पाए तो 226 क्या हो जाता है, अपने आप इंपोज हो जाता है, यानी उस समय आप उच्च न्यायालय में जा सकते हैं। दूसरी बात याद रखनी है कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों ही रिट इशू करते हैं। सर्वोच्च न्यायालय फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए रिट इशू कर सकता है, जबकि उच्च न्यायालय और भी मामलों पर रिट इशू कर सकता है। तो रिट जारी करने पर, लेख जारी करने पर, आदेश जारी करने पर, रिट के इशू करने पर सुप्रीम कोर्ट से ज्यादा पावर है हाई कोर्ट के पास। ये एकमात्र जगह है जहां हाई कोर्ट को अधिक पावर दी गई है। ठीक, चलिए अगला सवाल देखिएगा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक पुनरावलोकन जुडिशियल रिव्यू से क्या मतलब है? ठीक, जुडिशियल रिव्यू से क्या मीनिंग है यह पूछा जा रहा है। न्यायिक पुनरावलोकन या न्यायिक समीक्षा का तात्पर्य क्या है? अपने ही निर्णय की समीक्षा करना, देश में न्यायपालिका की कार्यविधि की समीक्षा करना, ठीक है। और कह रहा है कि विधानमंडल द्वारा निर्मित कानूनों के संवैधानिक वैधता का परीक्षण करना, और फिर कह रहा है वह संविधान की नियतकालिक समीक्षा का कार्य करता है। अगर दोनों में आ जाए और फिर आपसे पूछा जाए न्यायिक पुनरावलोकन, तो आपको आंसर क्या देना है कि वह अपने ही निर्णय की क्या, सॉरी, तब आपको आंसर क्या देना है कि वह जो है वो क्या करता है, विधानमंडल या संसद द्वारा कानूनों को रद्द कर सकता है। ये बात क्या आ जाएगी, न्यायिक पुनरावलोकन में आ जाएगी, न्यायिक पुनरावलोकन में आ जाएगी। ठीक है, तो it examines it examines the constitutional validity made by the legislature. अगला है धन विधेयक पारित या वापस करने के लिए राज्यसभा को दी गई अधिकतम समय सीमा क्या है? बताइए, दी गई अधिकतम समय सीमा क्या है?
धन विधेयक के लिए अधिकतम समय सीमा क्या है? अब दिन वाला सवाल है, 18, 14, 15, 19, 21, आपको पता है आंसर क्या हो जाएगा, 14 हो जाएगा, सही भी है आंसर। ठीक, भारत में जनहित याचिका की व्यवस्था की शुरुआत हुई थी संवैधानिक संशोधन के द्वारा, न्यायिक पहल के द्वारा, राजनीतिक दलों के द्वारा या फिर एक संसदीय अधिनियम। कैसे स्टार्ट हुआ था भारत में पीआईएल, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, कैसे स्टार्ट हुआ था पीआईएल, बताइएगा। तो भारत में ये न्यायिक पहल के द्वारा, भारत में क्या हुआ था, ये न्यायिक पहल के द्वारा शुरू हुई थी। एक न्यायाधीश थे जिनका नाम था justice P N Bhagwati, justice P N Bhagwati, P N Bhagwati, और इनका साथ दे रहे थे Krishna Iyer, B R Krishna Iyer करके व्यक्ति। हालांकि क्रेडिट दिया जाता है जस्टिस पी एन भगवती को। 1980s में पीआईएल का कॉन्सेप्ट लाया गया। पीआईएल या तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, दो ही जगह दाखिल होगी, ठीक है। और साथ ही साथ याद रखिएगा कि ये आइडिया कहां से बोरो किया गया था, यूएसए से ये आइडिया लिया गया था। मिड डे मील जो स्कीम है वो कहीं ना कहीं पीआईएल का ही क्या है, एक उदाहरण है। ठीक, अगला है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान करता है? प्रेसिडेंट जो है वो क्या कर सकता है, क्षमादान कर सकता है, पार्डनिंग पावर उसके पास होती है, ठीक, राज्यपाल के पास नहीं होती है। प्रेसिडेंट को कौन से आर्टिकल के तहत ये शक्ति दी गई है, ठीक है, वो आ, सजा को कम कर सकता है, मृत्युदंड को माफ कर सकता है, है ना, राज्यपाल नहीं कर सकता, ये पॉइंट याद रखिएगा। ठीक, तो ये किसमें दिया है, आर्टिकल 72 में दिया है कि वो क्या कर सकता है, क्षमादान कर सकता है, बिल्कुल ठीक है। राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी करने की शक्ति कौन से अनुच्छेद में प्रदान की गई है? ऑर्डिनेंस इशू करने का पावर, ऑर्डिनेंस कब इशू होता है? अध्यादेश तब इशू होता है जब संसद सत्र न चल रहा हो, जब संसद का सत्र न चल रहा हो, सेशन, पार्लियामेंट का कोई सेशन ना हो, तो ऐसी कंडीशन में कोई ऐसा मुद्दा आ जाए जिस पर कानून बनाना जरूरी लग रहा हो तो प्रेसिडेंट अध्यादेश इशू कर सकता है। इसके ऑर्डिनेंस की पावर वही होती है जो संसद द्वारा पारित किसी कानून पे होती है। जब पार्लियामेंट का सेशन दोबारा बैठेगा तो ये डिसाइड होगा कि ये इसको आगे जारी रखना है नहीं रखना है, तो उसके हिसाब से फिर उस पर बिल जो है वो क्या हो जाता है, पेश हो जाता है। ठीक, ये पावर उसको किसमें दी गई है, 123 में दी गई है। ठीक, और इसी में अगर आप 100 आर्टिकल जोड़ देंगे 223, तो ये हो जाएगा राज्यपाल की अध्यादेश, अध्यादेश जारी करने की, राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति, राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति। तो ये प्रेसिडेंट की है 123 में, गवर्नर की है 223 में। संसद की संरचना होती है किससे मिलकर, तो संसद के कैसे कंस्ट्रक्ट होता है, द कंपोजिशन ऑफ पार्लियामेंट। संसद की संरचना होती है लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा, या लोकसभा राज्यसभा राष्ट्रपति। तो भारत की संसद तीन अंग होते हैं, तीन अंग होते हैं, कौन कौन से, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। ठीक, option number D is the right answer. Next देखो, भारत के उपराष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? भारत के उपराष्ट्रपति की को पद की शपथ कौन दिलाता है? ठीक, प्रेसिडेंट को, वाइस प्रेसिडेंट को। आर्टिकल 63 में वाइस प्रेसिडेंट के बारे में बताया गया है। ठीक है, बताइए आर्टिकल 63 क्या कहता है? भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, है ना, और उसमें ओथ कौन दिलाने का काम कौन करता है? तो भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का राष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष या फिर प्रधानमंत्री। तो किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो या तो राष्ट्रपति दिला सकता है या राष्ट्रपति किसी व्यक्ति को नियुक्त कर सकता है कि वो इसको शपथ दिला दे। ठीक, अगला सवाल, बैठक हेतु, संसद की बैठक हेतु या विधानसभा की बैठक हेतु जो मिनिमम कोरम होना चाहिए वो कितना होना चाहिए? लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए कोरम कितना होना चाहिए? संसद की कुल ताकत का आधा हिस्सा यानी कुल सीट का हाफ स्ट्रेंथ होनी चाहिए, कुल सदस्यों का दो तिहाई होना चाहिए, सदन के कुल सदस्यों का एक बटा दस होना चाहिए या दस सदस्य होने चाहिए। बताइए। अब ऐसा सवाल आएगा अगर तो बहुत ज़्यादा गलती हो सकती है कि बहुत जल्दबाजी में आप ऑप्शन नंबर बी लगा दें, क्योंकि आपने दो तिहाई इतनी बार सुना होता है कि आपको लगेगा हाँ हाँ बिल्कुल सही बात है। पर यहाँ पर पूछा है गणपूर्ति यानी मिनिमम कोरम, तो वो कितना होता है? सदन के अगर एक बटा दस मेंबर भी मौजूद हैं तो सदन की कार्यवाही आगे बढ़ जाएगी।
दो तिहाई ये जो आप बार बार देख रहे हो ये बिल से रिलेटेड होते हैं। ये किससे रिलेटेड होते हैं? बिल से रिलेटेड होते हैं, विधेयक से रिलेटेड होते हैं। उनके पास होने ना होने पर यह संख्या डिपेंड करती है, उनमें भी सब में नहीं होता है। ठीक, तो जल्दबाजी में यह सवाल गलत हो सकता है, गलत मत करिएगा, आ सकता है सवाल, एससीईआरटी में मेंशन है। भारत में न्यायिक समीक्षा की शक्ति का उपभोग कौन करता है? जुडिशियल रिव्यू कौन देखता है? अकेले सुप्रीम कोर्ट, अकेले उच्च न्यायालय, सभी न्यायालयों द्वारा, या फिर उच्च न्यायालय और सुप्रीम कोर्ट? तो जुडिशियल रिव्यू का राइट किसके पास है? जुडिशियल रिव्यू का राइट जो है वो किसके पास है बताओ? जुडिशियल रिव्यू का राइट किसके पास है बताओ? तो option number D is the right answer. उच्च न्यायालय और सुप्रीम कोर्ट दोनों देख सकते हैं, सभी न्यायालयों में नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा, लोअर कोर्ट नहीं देखते हैं, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। ठीक, अगला देखिए, भारत में भारत का सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति के राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के तहत परामर्श प्रदान करता है? अभी बताया है, अभी बताया है बेटा, इसके बारे में मुझे नहीं है आइडिया पता। नूरजहां जी आप बात कर लीजिएगा। <laughs> धन्यवाद। अच्छा एक बार मेरे को बता देना झारखंड के बारे में, तो फिर मैं बता दूंगा मैं कौन सा है पेपर, सिलेबस देख लेंगे। 143, 143 बिल्कुल ठीक। भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक को कौन बुला सकता है? ठीक, कौन बुला सकता है बताइए? भारतीय संसद के दोनों सदनों के बैठक को कौन बुला सकता है? Who can call a joint sitting of parliament of the both houses? तो कौन बुला सकता है?
ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति, बिल्कुल ठीक। जल्दबाजी में गलत नहीं करना है। कौन देखो किसी ने सी जवाब दिया था, देख रहे हो। ठीक, अगला देखो, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निम्नलिखित में से कार्य क्या है? ठीक, सुप्रीम कोर्ट की क्या उसमें रोल है? नागरिकों के मौलिक अधिकार की रक्षा करना, न्यायिक पुनरावलोकन का कार्य करना, दंडित व्यक्तियों को क्षमा देना या राज्यों के बीच तथा राज्यों और केंद्र के बीच उत्पन्न विवादों का निर्णय करना। What is the function of Supreme Court? To protect the fundamental rights of citizen, बिल्कुल सही बात। फंक्शन ऑफ जुडिशियल रिव्यू, बिल्कुल सही बात। ग्रांटिंग पार्डन, पार्डन तो कौन इशू करेगा? प्रेसिडेंट, तो तीन होगा नहीं, और तीन होगा नहीं तो ये गलत हो गए। एक दो चार क्या हो गए? सही हो गए। चौथा वाला भी सही है, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा एक दो और चार सही है, है ना भाई। क्षमादान कौन करेगा? या तो राष्ट्रपति करेगा, ठीक, राष्ट्रपति ही करेगा, और कौन करेगा? मृत्युदंड को क्षमा भी वही कर सकता है। ठीक, अगला देखिए, निम्न में से संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया से संबंधित है? Which of the following articles of the constitution deals with the process of impeachment? 59, 60, 61 या इनमें से कोई नहीं। तो प्रोसेस ऑफ इंपीचमेंट किससे रिलेटेड है? प्रोसेस ऑफ इंपीचमेंट, कल हिस्ट्री की मैराथन कराऊंगा, पता है ना भाई सबको, हिस्ट्री की मैराथन करेंगे कल। हमारा टॉपिक जो बच रहा है एससीईआरटी का वो क्या बच रहा है? तो दिल्ली सल्तनत से बात शुरू करूंगा, दिल्ली सल्तनत से बात शुरू करूंगा और 1857 के रिवोल्ट तक आऊंगा। ठीक, 1857 के रिवोल्ट तक आऊंगा। इसके अलावा हम लोग सब कुछ पढ़ चुके हैं। ठीक है, बताइए। तो महाभियोग की प्रक्रिया है आर्टिकल 61 में। देखो यहां दो चीजें समझ लो। आर्टिकल 56, इसमें यह कहा गया कि राष्ट्रपति को राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा, इंपीचमेंट द्वारा हटाया जा सकता है। सिंपल लैंग्वेज में समझो, हटाया जा सकता है। प्रेसिडेंट कैन बी इंपीच्ड या president can be remove by impeachment. ये बात किसमें बोली गई? 56 में। और फिर आता है आपका आर्टिकल 61 में, जिसमें बताया गया है कि ये जो महाभियोग होगा, इस महाभियोग की प्रक्रिया क्या होगी, क्या प्रोसीजर होगा। तो प्रोसेस बताया गया है किसमें? 61 में, जिसमें कहा गया है कि पहले प्रस्तावक और अनुमोदक होने चाहिए कि प्रेसिडेंट पे ये चीज करनी है, लोकसभा राज्यसभा दोनों के स्ट्रेंथ बताई गई है। फिर ये बताया गया कि प्रेसिडेंट को आप चौदह दिन पहले सूचना देंगे ताकि वो पक्ष रख सके अपना। फिर दो तिहाई बहुमत से पास हो जाता है दोनों हाउसेस से, तब उसको क्या कर दिया जाएगा, इम्पीच कर दिया जाएगा। ठीक, अगला देखिए, नेक्स्ट, भारतीय संविधान के अधीन राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां कहां से ली गई हैं? स्पेन से, आयरलैंड से, फ्रांस से या फिर जर्मनी से? तो कहां से ली गई हैं? जी यादव जी, भारतीय संविधान के अधीन राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां ग्रहित की गई हैं स्पेन के संविधान से, आयरलैंड के संविधान से, फ्रांस के संविधान से या जर्मनी के वाइमर रिपब्लिक से। तो ये ली गई है जर्मनी के वाइमर रिपब्लिक से। ठीक, तीन आपातकालीन शक्तियां हैं 352 जो मैं आपको बता दिया। इसके अलावा है 356 जिसे हम कहते हैं राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन। ठीक, 352 क्या है? राष्ट्रीय आपात है, राष्ट्रीय आपात है, है ना। पैंसठ, इकहत्तर और आपके पचहत्तर में तीन बार लगी है। 356 राष्ट्रपति शासन है जिसमें राज्य की सरकार बर्खास्त करके छह महीने में चुनाव कराने वाली बात होती है। मैक्सिमम कितने समय तक लग सकती है? तीन साल तक लग सकती है। और फिर है आपका आर्टिकल 360 जिसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल की रुपये की हालत एकदम ही खत्म हो जाए या डिवैल्यूएशन हो जाए बहुत ज़्यादा, तब ये इमरजेंसी लग सकती है देश के किसी एक। ये भी एक बार में छः महीने के लिए लगेगी और मैक्सिमम अनसर्टन अनिश्चित काल के लिए बढ़ाई जा सकती है। ये वाली भी एक बार में छः महीने के लिए लगेगी और अनिश्चित कालीन के लिए बढ़ाई जा सकती है। बस इसका याद रखिएगा कि एक बार में छः महीने और मैक्सिमम तीन साल के लिए ही होता है। ठीक, अगला सवाल देखिएगा, राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? निर्वाचन आयोग, सर्वोच्च न्यायालय, राज्यसभा, संसद। By whom the dispute related to the election of the president is decided. तो कौन करता है राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद का निर्णय? तो ऑप्शन नंबर बी सर्वोच्च न्यायालय बिल्कुल सही है। निर्वाचन के लिए जो संस्था होती है वो निर्वाचन आयोग है जो कराती है, और अगर कोई विवाद आ जाए तो वो सर्वोच्च न्यायालय में सुना जाता है। ये बात बताई गई है आर्टिकल 71 में। ठीक, तो सुप्रीम कोर्ट में ये निर्णय होगा। ठीक, अगला है, यदि सदन का सत्रावसान हो गया है तो इसे आहूत करने के लिए कौन अधिकृत है? अगर हाउस जो है वो एडजर्न हो चुका है तो who is authorised to summon the next session? तो कौन समन करेगा? प्रेसिडेंट। कौन समन करेगा? प्रेसिडेंट। सत्रावसान भी यही करता है और समन भी यही करता है, तो एडजर्न भी यही कराएगा और कॉल भी यही देगा। ठीक है, अगला देखो, उपराष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल किसके द्वारा किया जाता है, जिसके सदस्य होते हैं? ठीक, तो संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के सभी सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य या संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य। बताइए, what should be the right answer? क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर बताओ। क्या बेटा सपना, मैंने देखा नहीं बेटा, क्या पूछा आपने? मैं पढ़ाने में बिजी हूं, नहीं देख पाया, बताइए। Option number D is the right answer. ठीक, सभी सदस्य करते हैं, बस इतना याद रखिएगा कि जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में वोट नहीं करते, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में वोट करते हैं। प्रेसिडेंट के इलेक्शन में इसलिए वोट नहीं करते क्योंकि उनको नॉमिनेट करने का काम प्रेसिडेंट करता है। आर्टिकल 80 के तहत राज्यसभा में 12 सदस्यों को प्रेसिडेंट नॉमिनेट कर सकता है, तो भाई वो अगर दोबारा चुनाव के लिए खड़ा हो जाए तो फिर वो मजबूर हो जाएंगे कि वोट देना चाहिए, तो इसलिए nominated member could not participate in the election of president but they could cast their vote in the election of vice president. ठीक, अगला है, लोकसभा में अनुसूचित जातियों को कितने स्थान सुरक्षित हैं? अब ये बीपीएससी का थोड़ा पुराना सवाल था, इसलिए यहाँ पे डेटा आपको पुराना दिख रहा है, तो इसके तो चारों ही गलत हो जाएंगे। जो एक्चुअल है वो क्या है कि एससीज के लिए कितनी सीटें हैं, एससीज के लिए कितनी सीटें हैं वो 84 हैं, और एसटीज के लिए कितनी सीटें हैं, एसटीज के लिए कितनी सीटें हैं, 47 सीटें हैं। यहां पर यह भी आपको पता होना चाहिए कि बिहार में एससीज के लिए कितनी सीटें हैं विधानसभा में और एसटीज के लिए कितनी सीटें हैं। ठीक, तो ये देख के जाइएगा, यहां से सवाल आ जाएगा। अगला है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लिखा है कि मंत्रीगण व्यक्तिगत तथा सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं? भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में यह बात लिखी है कि जो मंत्रिपरिषद है वो कलेक्टिवली क्या है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। <clears throat> तो ये बात किसमें लिखी है? आर्टिकल 75 में। एग्जैक्टली बोलूं तो मैं आर्टिकल 75(3 में ये बात लिखी है। अगर एग्जैक्टली बोला जाए तो आर्टिकल 75(3 में ये बात लिखी है। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, पूछा जा सकता है कि मंत्री परिषद जो होता है वो सामूहिक रूप से, व्यक्तिगत रूप से लोकसभा के प्रति क्या होता है, उत्तरदायी होता है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता की अवधारणा में निहित है, क्या निहित है? जब हम कहते हैं न्यायपालिका स्वतंत्र है तो हम इसकी एक्चुअली हम कहना क्या चाह रहे हैं? इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी यूएसए से लिया गया है, तो ये न्यायपालिका की सर्वोच्चता की बात करता है, ये संसद के सर्वोच्चता की बात करता है, ये मंत्रिमंडलीय शासन की बात करता है, या कार्यपालिका और विधायिका से न्यायपालिका की स्वतंत्रता की बात करता है? किसकी बात करता है बताइए, किसकी बात करता है ये? 80 का डी हो जाएगा, बिल्कुल ठीक। 80 का क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, बिल्कुल ठीक। न्यायपालिका की स्वतंत्रता का मतलब we have the independent judiciary, independent from what? From the interference of the legislative and executive और the interference of the government. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। यदि भारत के राष्ट्रपति का पद अचानक रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति ना हो तब कौन राष्ट्रपति बनेगा? मतलब प्रेसिडेंट हट जाए, रिक्त हो जाए, वाइस प्रेसिडेंट अवेलेबल ना हो तो फिर कौन? फिर कौन? राज्यसभा का उपसभापति, भारत का महान्यायवादी, लोकसभा का अध्यक्ष, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश। अब ये सब तो गलत नहीं करोगे ना?
अब ये सब सवाल गलत मत करना, सीजेआई करेगा। सीजेआई भी नहीं होगा तो उसके बाद जो सेकंड जज होगा वहां पे मोस्ट सीनियर, वो करेगा। ठीक, किस संविधान संशोधन के द्वारा एक ही व्यक्ति को एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल या संघ राज्य क्षेत्रों का उपराज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? ठीक है, आर्टिकल 153 जो है वो ये कहता है कि हर राज्य में एक राज्यपाल होगा। ठीक, भारत के हर राज्य में एक राज्यपाल होगा। ठीक है, ये बात कही गई है किसमें? आर्टिकल 153 में। प्लस जब हम इसमें से एक संशोधन जोड़कर पढ़ते हैं तब आती है पूरी बात, और ये किसमें आती है बताओ, पढ़ा रखा है option number D, seventh constitutional amendment 1956। ठीक है, 1956। जब दोनों को एक साथ जोड़कर पढ़ोगे तो फिर ऐसे बनती है लाइन कि भारतीय संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा, परंतु संसद को यह अधिकार है कि वह एक या एक से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल नियुक्त कर सकती है। ठीक, संसद को मतलब सरकार को यह अधिकार है। ठीक है, चलिए अगला देखिए, निम्नांकित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल को राज्य विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति प्रदान करता है? Which of the following articles of the Indian Constitution empowers the governor to promulgate ordinances during the recess of state legislature? यानी जब विधानसभा का सत्र ना चल रहा हो, ऐसे में राज्यपाल विधानसभा का सत्र ना चलने की स्थिति में ये काम कर सकता है। ये बात किसमें बोली गई है? ये बात किसमें बोली गई है? 213 में, बिल्कुल ठीक। अरे वहां पे हमने शायद 223 कर दिया था यार, है ना? ओहो हो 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 हो, अभी तो गड़बड़ हो जाता। 213, 213, 90 जोड़ने पे, ठीक। तो 213 में उसे क्या दिया गया है? ये शक्ति दी गई है कि वो क्या कर सकता है? अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक, अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है भाई, अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? किसी राज्य के राज्यपाल को संसद द्वारा हटाया जा सकता है, राज्यपाल को राज्य विधानसभा के द्वारा हटाया जा सकता है, राज्यपाल को राष्ट्रपति हटा सकता है, राज्यपाल को उसके पांच वर्ष के कार्यकाल से पूर्व नहीं हटाया जा सकता। ठीक, कौन सा कथन सही है बताना है, कौन सा कथन सही है बताना है। सर डीएलएड किए हैं और ग्रेजुएशन में हिंदी ऑनर्स है, हिस्ट्री हिंदी इंग्लिश दो साल साथ में पढ़ा है, प्लीज़ एडवाइस सर आगे क्या करूं। अगर आप डीएलएड किए हो तो आपका फोकस पीआरटी पे होना चाहिए, क्योंकि आपका जो सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन है वो बनता नहीं दिख रहा है। अगर आपने हिस्ट्री के साथ पॉलिटी ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स में से कुछ पढ़ा होता तो आपका बन जाता कॉम्बिनेशन। आपने हिंदी भी तीनों साल नहीं पढ़ी है, आपने इंग्लिश भी तीनों साल नहीं पढ़ी है, तो मेरी राय यह है कि अच्छा है कि आपने डीएलएड किया है, आप पीआरटी पे फोकस करो। तो राज्यपाल को राष्ट्रपति हटा सकता है, president can remove the governor, है ना, कैन रिमूव द गवर्नर. ठीक है, पहला भी सही नहीं है, दूसरा भी सही नहीं है, तीसरा भी सही नहीं है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत वो अपने पद पर जारी रहता है, जो कि नॉर्मली पांच वर्ष होता है, पर उससे पहले भी उसको उसके पद से हटाया जा सकता है। ठीक, अगला है, जिन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है वहां विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों का भाग कितना होता है। जिन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है, बाइकैमरल लेजिस्लेचर है, तो वहां पर विधान परिषद में, वहां पर विधान परिषद में कितना हो सकता है, बताइए, जवाब दीजिएगा। हम्म, what should be the right answer? तो मनोनीत सदस्य कितने होते हैं भाई? तो एक बटा छह सदस्य क्या होते हैं, मनोनीत होते हैं, नॉमिनेटेड होते हैं। ठीक, एक बटा छह सदस्य क्या होते हैं, मनोनीत होते हैं, नॉमिनेटेड होते हैं। ठीक, आर्टिकल 169 जो है वो आपका जुड़ा हुआ है किससे, विधान परिषद से। 169 कहता है कि किसी भी राज्य में लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई या हटाई जा सकती है। संसद को ये क्या है, राइट है। संसद इसके लिए उस राज्य की विधानसभा से बात करता है। अगर उस राज्य की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इससे रिलेटेड बिल पास कर देती है तो पार्लियामेंट उस स्टेट के अंदर विधान परिषद को बना भी सकता है और हटा भी सकता है, पर इसके लिए वहां के स्टेट का यस होना क्या है, जरूरी है। ठीक, और विधान परिषद के अंदर जो है वो दो तिहाई बहुमत से पास होना चाहिए, है ना। बोलो भाई, वर्तमान में कितने राज्य में है बताओ, करंट स्टेटस में जल्दी बताओ लिख के। करंट में कितने, करंट का क्या स्टेटस है, कितने राज्यों में है, करंट स्टेटस क्या है, कितने राज्यों में? यहां से एक सवाल आएगा ही आएगा, बताओ जल्दी। छह स्टेट है, बिल्कुल ठीक। करंट में क्या है, छह स्टेट है, जहां जहां है, यूपी, बिहार, है ना, यूपी, बिहार, कर्नाटक, कर्नाटका, आंध्र, आंध्र, तेलंगाना, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र और आपका, हाँ महाराष्ट्र, बस ठीक तो है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक तो है भाई, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, ठीक। तो वर्तमान में क्या है, छह राज्यों में है। क्लियर है। बिहार के विधान परिषद की बताइए, बिहार विधान परिषद में कितने राज्य, कितने वो हैं, बिहार की जो विधान परिषद है उसमें कितने हैं बताइए जल्दी। यहां से एक सवाल आना आना है, हंड्रेड परसेंट आएगा। वर्ग नौ दस वालों तुम भी सुन लो भैया, तुमसे तो पूछा ही जाएगा। सेवेंटी फाइव बिल्कुल ठीक, सेवेंटी फाइव बिल्कुल ठीक है, ठीक है। एक तिहाई सदस्य तो चुनती है नगरपालिका, वन थर्ड सदस्य कौन चुनती है, नगरपालिका। एक तिहाई सदस्य कौन चुनती है, नगरपालिका। एक बटा छह सदस्य क्या होते हैं, मनोनीत होते हैं। एक बटा छह सदस्य क्या होते हैं, मनोनीत होते हैं। एक तिहाई सदस्य चुनते हैं राज्य विधानसभा के सदस्य। एक तिहाई सदस्य इसके कौन चुनते हैं, एमएलए चुनते हैं वहां के। कौन चुनते हैं, एमएलए के द्वारा चुना जाता है। ठीक, एक तिहाई सदस्य कौन चुनते हैं, एमएलए चुनते हैं। एक बटा बारह सदस्य चुनते हैं ग्रेजुएट्स।
ग्रेजुएट्स चुनते हैं। स्नातकों का निर्वाचक मंडल बनाया जाता है, वो चुनते हैं, स्नातक चुनते हैं। ठीक, एक बटा बारह कौन चुनते हैं? स्नातक चुनते हैं। नोट करते चलना, एक सवाल आना है। क्लियर भाई? बाकी सब सेम राज्यसभा के जैसा है, है ना। यहाँ के सदस्यों को एमएलसी बोलते हैं, एमएलसी बोलते हैं। ठीक, चलिए अगला देखिए, किस संवैधानिक संशोधन के कारण वर्तमान के पंचायती राज संस्थाओं का जन्म हुआ है? वर्तमान के पंचायती राज संस्थाओं का जन्म हुआ है, बताइए। वर्तमान के पंचायती राज का क्या हुआ है? गठन हुआ है। ठीक, अच्छा उसमें ना एक चीज और पूछी जा सकती है, विधान परिषद में उस राज्य की विधानसभा का वन थर्ड से अधिक नहीं होना चाहिए और चालीस से कम नहीं होना चाहिए। ठीक, ये पॉइंट भी याद रखना। हालांकि ये आ, हाँ पूछ सकते हैं, एक तिहाई से अधिक। जैसे मान लो बिहार की जो विधानसभा है उसमें कितने मेंबर हैं? बिहार विधानसभा के कितने मेंबर हैं जल्दी बताओ। बिहार विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है बताइए। हाँ हाँ वो ठीक है, उसको छोड़ो यार, यहां से एक सवाल आएगा, सुनो ध्यान से। बिहार विधानसभा में कुल कितने मेंबर हैं? 243। तो 243 डिवाइडेड बाई वन बाई थ्री कर दो, ठीक है, उससे ज्यादा लोग बिहार की विधान परिषद में नहीं होंगे और 40 से कम नहीं होंगे अगर कहीं भी विधान परिषद का सृजन होगा तो। क्लियर हो गई बात? चलो अब आ जाओ इस पे। तो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से आर्टिकल 243 ए से ओ तक, ठीक। अगला देखो, भारत में राष्ट्रपति राज्य के राज्यपाल को नियुक्त करने को प्राधिकृत है, ये कहां से लिया गया है? राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान कहां से लिया गया? राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान जो है वो कहां से लिया गया है बताओ।
कनाडा से, यूएसए से, ऑस्ट्रेलिया से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कहां से लिया गया है? कनाडा से ना। क्यों? राज्यपाल को हम क्या कहते हैं? केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार का एजेंट भी बोलते हैं या जासूस भी बोलते हैं। ठीक, ये क्या करता है? एकात्मकता का लक्षण में से एक हो जाता है ये कि केंद्र कैसे उसके पास राज्यों पर शक्ति है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों में विधान परिषदों की समाप्ति और संरचना से संबंधित है? आ गया सवाल बताइए, आ गया सवाल बताइए, क्या हो जाएगा जवाब? संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों में विधान परिषदों की समाप्ति एवं संरचना से सुनिश्चित है? What should be the right answer? तो correct answer is C, article 169, बिल्कुल ठीक। अगला देखो, नेक्स्ट देखो, निम्न में से किसकी नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा नहीं की जाती? राज्य के राज्यपाल द्वारा नहीं की जाती, नॉट राज्यपाल द्वारा नहीं की जाती। मुख्यमंत्री, महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश। Which of the following is not appointed by the governor of state? Chief minister, advocate general. Sir आप बीएसटेट में क्लास लीजिएगा। हाँ भाई बिल्कुल लेंगे। सितंबर के फर्स्ट वीक में आपका बैच स्टार्ट होगा। इनरोलमेंट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, इनरोल कर लीजिए बैच के अंदर। वाई सेवन नाइन थ्री ये कोड याद रखिएगा, ये लगा लीजिएगा मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए सितंबर के फर्स्ट वीक तक, क्योंकि इकतीस अभी तो आप पेपर ही दे रहे हो। आप में से बहुत सारे बच्चों ने बोला कि पेपर के बाद करो सर, तो अब ये हो रहा है कि भाई थर्टी फर्स्ट अगस्त को रक्षाबंधन है तो हो जाने दो, फिर एक तारीख से शुरू करेंगे। तो देखो सितंबर के फर्स्ट वीक से शुरू होगा। तो किसका नहीं किया जाता? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, इसे अपॉइंट नहीं करता। इसको कौन अपॉइंट करता है? राष्ट्रपति। इसे कौन अपॉइंट करता है? राष्ट्रपति, बिल्कुल ठीक। अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट देखिए, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। इस तिथि को 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया। यह एक शुभ दिन था या उपरोक्त में से कोई नहीं।
तो 1930 में क्या हुआ था? स्वतंत्रता दिवस के तौर पे मनाया गया था, क्योंकि 1929 में लाहौर में पूर्ण स्वराज पास किया गया था और इस वजह से इसको सेलिब्रेट करने के लिए पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। अगला देखो, नेक्स्ट देखो, मिलान करना है भाई, लिस्ट का आपको मिलान करना है। इसका यार एक बार अपडेटेड वर्जन देख लेना, ठीक है। मिलान करना है, संघीय सूची में कितने लिस्ट हैं, ठीक है, क्लियर है भाई। संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? लेटेस्ट वाला याद है किसी को? जैसे राज्य सूची में फिलहाल तो करंट सिचुएशन ये है कि 61 है, है ना, और समवर्ती में है फिफ्टी टू और सेंटर में शायद जो है वो तुम्हारे 97 ही है, है ना, 97 ही है, बढ़ गए, 100 हो गए, ठीक है, चलो 100 हो गए इसमें। ये करंट वाला याद रखो भाई, 100, 61, 52, ठीक, ये वाला याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है, इसके आने की पॉसिबिलिटी है, ये वाला याद रखिएगा। कंफर्म होना 100, 100 कंफर्म होना, क्योंकि मेरे को 97 या 98 याद आ रहा है। 100 ही है, सारे बोल रहे हो, चलो ठीक है भाई, इसको देख लेना, मतलब एक बार देख के जाना। अब मेरे को अभी एग्जैक्ट नहीं याद आ रहा है तो मैं नहीं बता सकता अभी, ठीक है। अगला देखिए, एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत होना चाहिए? जब भी हम नया स्टेट बनाएंगे हमें संविधान का संशोधन करना पड़ेगा, इसके लिए हमें किस तरह की मेजॉरिटी चाहिए होगी? दो तिहाई, हाँ सौ ही है, ठीक है, सौ ही है। चलो बताओ, हाँ, मेरे को पता था कि कुछ लोग इसमें दो तिहाई जरूर बोलेंगे, इसीलिए सवाल रखा है। याद रखना, नए राज्य के निर्माण के लिए साधारण बहुमत चाहिए होता है, सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होती है। ठीक, क्या चाहिए होती है? सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होती है to form a new state, या उसका नाम चेंज करना हो, ये करना हो, वो करना हो। अगला देखो, उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं परंतु गैर नागरिकों को नहीं। अब यार बता दिया था ये अभी। भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता 19 में है, कानून के समक्ष समानता 14 नहीं होगा, अल्पसंख्यकों के अधिकार होगा, जीवन और स्वतंत्रता का संरक्षण ये भी होगा, तो ये दोनों नहीं होगा, सॉरी ये और ये नहीं होगा ना, तो गैर नागरिकों को नहीं प्राप्त है। तो एक और तीन कहाँ है भाई? ये हो गया एक और तीन, एक और तीन हो गया है ना, एक और तीन हो गया। भाई मैंने क्या बोला, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस, ये हैं ना, ये केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं। अगला देखिएगा, नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडे को फहराना नागरिक का मौलिक अधिकार है। तो ये बता दिया आपको क्या हो जाएगा, नाइनटीन वन हो जाएगा, बीपीएससी का आया हुआ सवाल है ये। नेक्स्ट देखिएगा, भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? बताइए, शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया बताओ। अरे यार अब इसको तो मत गलत करो तुम लोग, चैट पीछे चल रही है क्या? ठीक है, तो एक अप्रैल 2010, 1 अप्रैल 2010। ठीक है, अगला देखिएगा, भारत का राष्ट्रपति कितनी बार पुनः चुनाव के लिए पात्र होता है? भारत का राष्ट्रपति कितनी बार पुनः चुनाव के लिए पात्र होता है? How many times is the president of India is eligible for re election? एक बार, दो बार, तीन बार, कितनी भी बार, या उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक।
ठीक है, आर्टिकल 57 के अंदर राष्ट्रपति के पुनर्निर्वाचन पे बात की है, पर उसमें यह नहीं लिखा है कि कितनी बार, तो कितनी भी बार हो सकता है, पर व्यवहार में व्यवहार में क्या होता है, व्यवहार में अभी तक क्या हुआ, जो लोग दो बार राष्ट्रपति रह गए दो टेन्योर के लिए, वो हट गए अपने जगह से, उन्होंने फिर तीसरे टर्म के लिए प्रेसिडेंट के लिए अपना नाम नहीं दिया। भारतीय संविधान ऐसा नहीं कहता। अमेरिका में आप दो बार बन सकते हो, ठीक है, भारत का संविधान ऐसा नहीं कहता है, पर व्यवहारता हम दो बार बनते हैं, ठीक। तो कितनी भी बार हो सकता है, एनी, कितनी भी बार, एनी टाइम, ठीक, या मेनी टाइम्स। अगला है, एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है, ठीक। Any a bill which is introduced in the parliament after which process became an act. तो बिल एक्ट कब बनता है, कोई भी बिल एक्ट कब बनता है, ठीक। तीन चीजें याद रखिएगा, संसद के तीन अंग हैं, कौन कौन से, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। और संसद जो है वो हाईएस्ट बॉडी है लॉ मेकिंग की, highest body of law making है, कानून निर्माण की सर्वोच्च संस्था है। इसका सीधा मतलब यह है कि तीनों का रोल होना चाहिए कानून बनाने में। तो कोई भी जो बिल होता है वो पहले किसी एक सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। ऐसा कहीं नहीं लिखा है भारत के संविधान में कि बिल हमेशा पहले लोकसभा में ही आएगा, कुछ बिल को छोड़कर, जैसे मनी बिल लोकसभा में ही आता है, ठीक है। तो आमतौर पे व्यवहार क्या है, कोई भी बिल कहीं भी आ सकता है, पर चूंकि लोकसभा का नंबर ज्यादा होता है और जनता के चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं, तो इसलिए बिल पहले लोकसभा में आया, यहां से पास होकर बिल पहुंच गया राज्यसभा के बाद। दोनों हाउसेस से पास होने के बाद ही बिल पहुंचेगा प्रेसिडेंट के पास, और जब प्रेसिडेंट इस बिल पर अपना साइन कर देता है तो ये बिल क्या बन जाता है, एक्ट बन जाता है, ठीक। तो जब राष्ट्रपति अपनी क्या करता है, सहमति दे देता है, when president gives his consent, ठीक है। अगला सवाल देखो, 2022 के भारत के 16वें उपराष्ट्रपति चुनाव के निर्वाचक मंडल में कितने सदस्य थे? ये क्वेश्चन अभी बिहार पीसीएस में रिसेंटली जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया है, ठीक, उसमें पूछा गया है, तो माइट बी पॉसिबल कि आपसे पूछ दिया जाए।
माइट बी पॉसिबल कि आपसे पूछ दिया जाए, ठीक है, इसलिए करा रहा हूं। तो 2022 में जब वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा तो आपको पता है 2020 में व्यवस्था क्या हो गई, बदल गई। 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया जिसमें लोकसभा में और राज्यों की विधानसभाओं में जो एंग्लो इंडियन मेंबर वाला सिस्टम था वो हटा दिया गया। तो अब पार्लियामेंट में लोकसभा में बचे 543 है ना, और राज्यसभा में आपके कितने हो गए 245, 245। दोनों जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा, दोनों जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा, दोनों जोड़ दोगे तो 788 आ जाएगा। किसका चुनाव करना है? उपराष्ट्रपति का। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है भैया? तो उपराष्ट्रपति चुनाव करता है, का चुनाव कौन करता है? Members of Lok Sabha and members of Rajya Sabha. और सारे मेंबर्स होते हैं तो नॉमिनेटेड वाले भी होते हैं, तो मेंबर्स ऑफ राज्यसभा। तो वर्तमान में लोकसभा में कितने मेंबर हैं? तो जब दो एंग्लो इंडियन वाली व्यवस्था हटा दी गई 104वें संविधान संशोधन से, तो इसमें बच गए 543। और राज्यसभा में कितने हैं? 233 हैं इलेक्टेड, 233 हैं इलेक्टेड, और 12 क्या हैं? नॉमिनेटेड हैं। 12 क्या हैं? नॉमिनेटेड हैं। तो ये दोनों मिलकर हो गए 245, तो ये हो गया 8, ये हो गया 8, ये हो गया 7, तो कितने हो गए टोटल भैया? 788 हो गए। क्लियर है भाई? लेकिन 545 था वन लाइनर में। अरे तो ये पढ़ा तो रखा है ना कि 104 संविधान संशोधन से ये सिस्टम हटा दिया गया है, ये पढ़ाया तो है ना, तो उस अब तो जान रही हो ना तुम ये बात कि अब इतने ही मेंबर हैं, एंग्लो इंडियन वाली सिस्टम हट गई है, ये बात तो मालूम है तुमको। लोकसभा में मैक्सिमम नंबर कितना हो सकता है? 550 हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो दो लोगों को जो लोकसभा में जाते थे अब वो व्यवस्था ही खत्म कर दी गई है। तो ये कॉमन सेंस कहता है कि जब वो व्यवस्था खत्म कर दी गई तो उनकी सीटें हट जाएंगी, तो 540 की जगह 543 हो जाएगा, मैक्सिमम 552 की जगह 550 हो जाएगा। ठीक है, अगला, राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति। The head of the national security committee. तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का हेड कौन होता है? तो कौन होता है? प्रधानमंत्री। ठीक, कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, अगला सवाल देखिए, एक एमपी जो है कि सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन से लगातार इतने की अवधि के लिए अनुपस्थित रहता है। ठीक है, Seat of an MP can be declared vacant if he or she remains absent from the house continuously for a period of dash dash dash. छह महीना, दो माह, तीन माह, एक वर्ष या उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। तो यहां आप गलती कर सकते हैं क्योंकि यहां ना छह महीने वाला हिसाब लगेगा आपका, ना चौदह दिन वाला हिसाब लगेगा, यहां आपका दो महीने वाला हिसाब लगेगा, यानी साठ दिन वाला। अगर साठ दिन तक कोई भी सांसद संसद की कार्यवाही में उपस्थित नहीं होता है तो उसकी सीट क्या हो सकती है, खाली हो सकती है। तो साठ दिन के अंदर अंदर एक बार तो हाउस जाना पड़ेगा, है ना। तो साठ दिन इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, लोकसभा में सामान्यतः कितने सत्र होते हैं? जल्दी जल्दी कर लो, बीस सवाल और है, बीस क्वेश्चन और है, जल्दी जल्दी कर लो। लोकसभा में सामान्यतः कितने सत्र होते हैं बताओ? लोकसभा में सामान्यतः कितने सत्र होते हैं, क्या हो जाएगा जवाब? How many sessions there in Lok Sabha, सामान्यतः पूछा है तो दो सेशन के बीच में, है ना, दो सेशन के बीच में छह महीने से अधिक का गैप नहीं हो सकता। अगर आप इस हिसाब से देखोगे तो कितने सेशन हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। कितने सेशन हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। तो बजट सेशन होता है, बजट सेशन होता है फरवरी और मई के महीने, फरवरी और आ, हाँ मई तक, फरवरी और मई तक, है ना, बजट सेशन हो सकता है। ठीक, और क्या हो सकता है आपका, मानसून सेशन हो सकता है, मानसून सेशन हो सकता है, मानसून सेशन हो सकता है जो कि जुलाई अगस्त में होता है, जो कि जुलाई अगस्त में होता है। और फिर आपका विंटर सेशन होता है, फिर आपका क्या होता है, विंटर सेशन होता है, शीतकालीन सत्र होता है जो कि आपका नवंबर दिसंबर में होता है, नवंबर दिसंबर में होता है। ठीक, अगला चलिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? 102 नंबर देखिए, सर्वोच्च न्यायालय का गठन 1950 में हुआ था। सर्वोच्च न्यायालय देश की उच्चतम अदालत है जिसमें अपील की जाती है। सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल को छोड़कर अन्य किसी भी न्यायालय या अदालतों की सुनवाई कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल के साथ अन्य किसी भी उच्च न्यायालयों या अदालतों की सुनवाई कर सकता है। तो क्या सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल की अपील को सुन सकता है या नहीं, या आप कोर्ट मार्शल के विरुद्ध अपील सर्वोच्च न्यायालय में कर सकते हैं या नहीं? सैन्याधिकरण से, मिलिट्री ट्रिब्यूनल से अगर आपको कोर्ट मार्शल दिया गया तो क्या हम कोर्ट मार्शल के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में, सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकते हैं, कर सकते हैं। ठीक, तो इसका मतलब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बिल्कुल ठीक, सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत। The Supreme Court can hear the petition against court martial. ठीक, अगला, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? यहां भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए मैंने सवाल रख लिया। बीपीएससी का सवाल है, 2008 में पूछा गया था। कब तक रह सकता है, त्यागपत्र किसको देता है? तो बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकता है, है ना। हम्म, मेरे को मालूम था आधे लोग डी जवाब देंगे। अरे भैया, जब उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति ये करता है राष्ट्रपति, तो त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को ही दिया जाएगा। ठीक, त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को ही दिया जाएगा। ठीक है, राष्ट्रपति द्वारा पदमुक्त किया जा सकता है। अगला है, किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया जाता है? अब ये तो आपको मैं कई बार बता चुका आज, तो आर्टिकल 352 हो जाएगा। ठीक, आर्टिकल 352 हो जाएगा। 370 किससे रिलेटेड था? जम्मू एंड कश्मीर से, जिसे क्या कर दिया, स्क्वॉश कर दिया गया है। अगला देखिएगा, सीडीपी और एनईएस के पुनर्गठन के लिए 1957 में एनडीसी, मतलब ये कहता हूं कि ये बीपीएससी का सवाल है और ये कामचोरी की पराकाष्ठा है, मतलब इससे भयंकर कामचोरी की पराकाष्ठा नहीं हो सकती सवाल पूछने में। ठीक, सीडीपी का मतलब है कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, यानी सामुदायिक विकास कार्यक्रम। ठीक है, और एनईएस का मतलब है, ये क्या हो गया भाई, ठीक है, एनईएस का मतलब है राष्ट्रीय विस्तार योजना, मतलब नेशनल एक्सपेंशन स्कीम के पुनर्गठन के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल द्वारा स्थापित समिति का नाम बताएं जिसने ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बलवंत राय मेहता समिति। इसी ने बोला कि भारत में पंचायत के क्या होने चाहिए, तीन स्तर होने चाहिए, तीन स्तरीय पंचायत होनी चाहिए। 1957 में इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दी। उसके बाद आपको पता है कि सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिले से, राजस्थान के नागौर जिले से पंडित जी के द्वारा क्या किया गया, इस योजना की इसकी शुरुआत की गई, जिले से आरंभ किया गया। और उसी साल 1959 में दो स्टेट्स में, एक तो राजस्थान, एक तो राजस्थान और दूसरा आंध्र में इसे पूरी तरह लागू किया गया। अब यहां पर आप दो तीन पॉइंट जरूर देख लीजिएगा कि पंचायती राज बिहार में कब आया, उस समय वहां का चीफ मिनिस्टर कौन था, बिहार में 50% महिलाओं को जो आरक्षण दिया गया वो कब दिया गया, ठीक, बिहार में कितने लेवल पे ग्राम पंचायत बनती है, कितने लेवल पे क्षेत्र पंचायत बनती है और कितने लेवल पे जिला परिषद बनती है, ठीक, ये सब आप जरूर से देख के जाइएगा, यहां से एक सवाल आना ही आना है, ठीक। <clears throat> अगला सवाल देखिए, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है? भारत की राष्ट्रीय भाषा से, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से, न्यायिक पुनरावलोकन से, या फिर दल बदल विरोधी कानून से। दल बदल विरोधी कानून से। तो बता चुका हूं आपको किससे रिलेटेड है, बताओ किससे रिलेटेड है? तो option number D is the right answer, दल बदल विरोधी कानून से। पंद्रह परसेंट जो है वो मंत्रिपरिषद का आकार होना चाहिए। उसी तरह से दल बदल विरोधी कानून में बताया गया कि एक सर्टेन लिमिट होनी चाहिए, तब जाकर कोई दल बदल कर सकता है। अगला देखिए, निम्नलिखित संवैधानिक उपचारों में किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? मैंने शुरू में बताया है, मैंने शुरू में बताया है पोस्टमार्टम किसे कहा जाता है, कौन से रिट को हम पोस्टमार्टम भी कहते हैं, बताओ। ऑप्शन नंबर डी अधिकार परीक्षा, बिल्कुल ठीक, ऑप्शन नंबर डी अधिकार परीक्षा, ठीक है। अगला देखो, विधि का नियम कानून के अधिराज्य का मतलब क्या है? विधि का नियम या कानून का अधिराज्य, ठीक, what is meant by rule of law, इसका मीनिंग क्या होता है? सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र है, सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक राज्य है, सभी के लिए एक राज्य और सभी के लिए एक न्यायतंत्र है, एक के लिए सभी कानून, सभी के लिए एक न्यायतंत्र, या कोई नहीं, उपरोक्त में से, उपरोक्त में से एक से अधिक। तो जैसे ही हम कहते हैं स्टेट रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, तो every person is equal before the law, ठीक, every person is equal before the law, तो one law for all and one judiciary for all. Judiciary किसी में भेद तो कर नहीं सकती, तो क्या हो जाएगा, वन जुडिशरी फॉर ऑल, सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र, ठीक है। विधि के नियम का यह मतलब होता है। ये सवाल पूछा गया है बीपीएससी में, ठीक है, बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा, ए होगा इसका आंसर, गलत मत करिएगा, ठीक। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई थी? मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, चुनाव आयोग अधिनियम। तो पंचायती राज कब बनाया गया? पंचायती राज कब बनाया गया? तो पंचायती राज इसके पहले इसमें कहा गया था आर्टिकल 40 में, और फिर बाद में उन्नीस सौ तिरानवे से जब यह लागू होगा तो यह बात साबित हो जाएगी। अगला देखिए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? How they are different from the fundamental right. Directive principles of state policy how are different from the fundamental rights. क्या कह रहा है भैया? पूर्वोक्त केंद्रीय सरकार के लिए है, मतलब ये जो सिद्धांत है ये सरकार के लिए सिद्धांत है और उपरोक्त राज्यों के लिए, मौलिक अधिकार राज्य के लिए है। ये संविधान का अंश नहीं है जबकि वो है। नीति निदेशक सिद्धांत प्रवर्तनीय नहीं है जबकि मौलिक अधिकार प्रवर्तनीय है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। सी क्या कह रहा है? Directive principle are not enforceable. ये क्या है? ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल हैं, ये डायरेक्ट किए जा रहे हैं राज्य को कि राज्य जब पॉलिसी बनाएगा तो उस पॉलिसी के लिए ये निर्देश हैं, ये भविष्य के वो वादे हैं जो सरकार ने हमसे किए, जिन्हें नियर फ्यूचर में वो क्या करेंगे, पूरा करेंगे। और वादों के लिए आप किसी को कोर्ट में नहीं घसीट कर सकते। अगर आपने अपनी गर्लफ्रेंड से वादा किया है कि मैं तुम्हें जो है स्कूटी दिलाऊंगा और आप स्कूटी नहीं दिला पाए तो आपकी गर्लफ्रेंड आपको कोर्ट में नहीं घसीट सकती है ना, तो इसलिए वो प्रवर्तनीय नहीं है। लेकिन अगर आपने अधिकार दे दिया कि तुम्हारा स्कूटी लेना अधिकार है और आप नहीं दे रहे हो तो कोर्ट में घसीटा जा सकता है, ठीक। तो option number C is the right answer. Okay, clear है भाई? क्लियर है भाई? चलिए अगला सवाल देखिए। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द एक ही बार प्रयोग हुआ है और वह, ये बात आपकी एससीईआरटी में लिखी है, ये बात बीपीएससी में पूछी गई है, इस सवाल के आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक। मंत्रिमंडल शब्द एक बार प्रयोग हुआ है और वह क्या है? अनुच्छेद तीन सौ बावन में, चौहत्तर में, छप्पन में, छिहत्तर में, बताओ।
अच्छा एक बात बताओ, इंडियन नेशनल मूवमेंट से, इंडियन नेशनल मूवमेंट से कम से कम मान के चलो आठ से दस सवाल आएगा, और एसएसटी में जो हिस्ट्री का पोर्शन है, एसएसटी में जो हिस्ट्री का पोर्शन है जिसमें तुम काफी क्लासेस कर भी चुके हो, इसके आएंगे पांच सवाल मैक्सिमम। कल क्या करना चाहते हो? अगर तुम चाहते हो कि इसका रिवीजन करा दिया जाए तो बता दो, अगर तुम चाहते हो नहीं सर वो जो दिल्ली सल्तनत से वो वाला पोर्शन है वो करा दीजिए, जो तुम बोलोगे हम वैसा कर देंगे। ठीक, तो मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख देना, उस हिसाब से हम इसको बता देंगे। तीन सौ बावन, चौहत्तर, छप्पन, छिहत्तर, ठीक, तो एक ही बार इस्तेमाल हुआ है कहां पर? तीन सौ बावन में, और उसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल की लिखित सलाह पर, मंत्रिमंडल की लिखित सलाह पर कार्य करेगा, आपातकाल लगाएगा रिटन एडवाइस पर। ठीक, रिटन एडवाइस पर। ठीक है, लाल कुर्ती आंदोलन बेटा वो होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन के पैरेलल नॉर्दर्न वेस्टर्न पार्ट में चल रहा था, खुदाई खिदमतगार ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी भी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? एक बार आयु वाला भी देख लीजिएगा ना, लोकसभा की, राज्यसभा की, राष्ट्रपति बनने की, उपराष्ट्रपति बनने की, सांसद बनने की, यहां से सवाल पूछा जा सकता है। बताओ। 25 बिल्कुल ठीक, 25 बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक राज्य में लोकसभा के सीटों का निर्धारण परिसीमन आयोग द्वारा किया जाता है। इस परिसीमन को किस वर्ष तक रोक दिया गया है, कितने समय तक रोका गया है? परिसीमन के आधार पर होता है कि लोकसभा की कितनी सीटें होनी चाहिए, वो चीज डिपेंड करती है कि उसकी पॉपुलेशन कितनी है। ठीक है, जैसे पॉपुलेशन के बेसिस पे देखा जाए तो लोकसभा की सबसे ज्यादा सीटें हो जाएंगी यूपी में। इसके बाद का दो, तीन, चार, पांच आपको पता होना चाहिए, यहां से सवाल बन पाएगा। ठीक, इसका आंसर हो जाएगा दो हज़ार छब्बीस। दो हज़ार छब्बीस तक अभी सिचुएशन यही रहेगी, उसके बाद फिर से परिसीमन किया जाएगा। ठीक, अगला देखिए, वर्तमान लोकसभा के लिए, वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है सेंसस पे। कौन से सेंसस पे? इक्यावन, इकसठ, बताइए किसके विरोध में पूछा है गुरुदेव, किस क्या विरोध में? तो ये है 1971 के पॉपुलेशन के बेसिस पे, बिल्कुल ठीक है। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि भेजता है? तो answer to this question is Uttar Pradesh. जल्दी से बताओ, दो तीन चार पांच बताओ जरा, दो तीन चार पांच बताओ। उत्तर प्रदेश के बाद सबसे ज्यादा सीटें कहाँ हैं? महाराष्ट्र 48, वेस्ट बंगाल 42, बिहार 40 और आंध्रा 39। ठीक है, किसके विरोध में हुआ था ये पूछा है। अच्छा, किसके विरोध में हुआ था? विरोध नहीं था, पीसफुल प्रोटेस्ट चल रहा था, वहां पे रोका जा रहा था तो पीसफुल प्रोटेस्ट चल रहा था। ठीक है, अगला देखो, किन किस राज्य किन राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं में स्त्रियों के 50% आरक्षण को वैध किया है? कौन कौन से राज्यों में वैध किया गया है? तो बिहार, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। कह रहा है केवल तीन, दो और तीन, दो तीन और पांच, या एक दो तीन चार, दो तीन और चार, सॉरी पांच नहीं, दो तीन और चार या एक दो तीन चार। क्या हो जाएगा जवाब? क्या हो जाएगा जवाब? ऑप्शन नंबर डी, वन टू थ्री फोर चारों में है। बिहार में भी है, उत्तराखंड में भी है, मध्य प्रदेश में भी है, हिमाचल प्रदेश में भी है। ठीक है, और भी राज्यों में है। ठीक, अगला है, निम्नलिखित में से किस कमेटी आयोग ने न्याय पंचायत बनाने की सिफारिश की थी? न्याय पंचायत बनाने की सिफारिश की थी, कौन सी कमेटी ने न्याय पंचायत बनाने की सिफारिश की थी बताओ? अशोक मेहता कमेटी, अशोक राय मेहता कमेटी, जीवी के राव या सरकारिया आयोग। तो किसने ये काम किया था?
तो ये काम किया था अशोक मेहता कमेटी ने, बिल्कुल सही है। अशोक मेहता कमेटी ने द्विस्तरीय पंचायती राज की बात भी की थी कि हमें सिर्फ क्या करना चाहिए, दो स्तर पे पंचायती राज बनाना चाहिए। ठीक, एसी बंद कर दिए गया है। अगला है 118 में भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है किसका? भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है, Panchayati Raj in India represents शक्तियों का विकेंद्रीकरण, लोगों की हिस्सेदारी, सामुदायिक विकास, ये सभी, ऑल ऑफ these. ठीक, वो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर भी करता है, लोगों की भागीदारी भी निश्चित करता है और कम्युनिटी डेवलपमेंट भी करता है। नेक्स्ट है पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली में क्या क्या आते हैं। ठीक, पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली में क्या क्या आते हैं? ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, ब्लॉक समिति, ग्राम पंचायत, ब्लॉक समिति, जिला परिषद, ब्लॉक समिति, जिला परिषद, पंचायत समिति या ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत समिति, जिला परिषद। तीन स्तर में कौन कौन से आते हैं बताइए? तीन स्तर में कौन कौन से आते हैं बताइएगा, जवाब दीजिएगा। <coughs> ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई, जल्दी बताओ। डी बिल्कुल ठीक है। सबसे छोटा है ग्राम पंचायत, उससे ऊपर आता है क्षेत्र पंचायत और उससे ऊपर आता है जिला परिषद। बिहार बिहार में क्षेत्र पंचायत बोलते हैं और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखोगे तो ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत और फिर उसके बाद जिला परिषद। ठीक, और अगला सवाल, तिहत्तरवें संविधान संशोधन वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई थी? एक्चुअली जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट है उसकी शुरुआत कौन से बिल से हुई थी, उससे पहले कौन सा बिल आया था, उससे पहले कौन सा बिल आया था? ठीक, एक्चुअली इसकी शुरुआत हुई थी राजीव गांधी के समय से। राजीव गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थे तभी ये बिल लाया गया था पंचायती राज का, और वो सिक्सटी फोर्थ अमेंडमेंट बिल था, पर अनफॉर्चुनेटली ये बिल पास हो नहीं पाया। बाद में ये बिल आया किसके समय में? पीवी नरसिम्हा राव जब ये प्राइम मिनिस्टर थे तब इनके समय में सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट बिल आया और वो बिल क्या हो गया, पास भी हो गया। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसे, किस संविधान संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है? ये बयालीसवें को कहा जाता है, मारो गोली इसको। पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति कौन थे? पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति कौन थे? क्वेश्चन आ सकता है भाई, ये क्वेश्चन आ सकता है भाई। पिछड़ी जाति आयोग के सभापति कौन थे?
पिछड़ी जाति आयोग के सभापति कौन थे? प्रथम सभापति, प्रथम पिछड़ी जाति आयोग जो बना था, प्रथम पिछड़ी जाति आयोग जो बना था, ठीक है, ये बना था 1953 में, ये बना था 1953 में, ठीक है। और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे काका साहब कालेलकर, ठीक, काका साहब कालेलकर इसके क्या थे? अध्यक्ष थे, ठीक है। और आर्टिकल 340 के तहत ये बनाया गया था, आर्टिकल 340 के तहत इस आयोग का गठन हुआ था, इस आयोग का, इस आयोग का गठन हुआ था, ठीक। और आज का आखिरी सवाल, पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए राज्य सरकार प्रत्येक पांच वर्षों में क्या गठित करती है? राज्य सरकार प्रत्येक पांच वर्षों में क्या गठित करती है, बताइए। वित्त आयोग का गठन होता है, वित्त समिति का गठन होता है, सलाहकार समिति का गठन होता है। तो होता है वित्त आयोग का गठन। आर्टिकल 243, हिंदी में लिखा होता है झ, इंग्लिश में लिखेंगे तो एच, एच आ जाएगा, हाँ 243 एच आ जाएगा। उसके तहत फाइनेंस कमीशन का गठन होता है, ठीक। तो ये था आपका पॉलिटी का कंप्लीट रिवीजन। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने पॉलिटी का रिवीजन किया। कल करेंगे हिस्ट्री का रिवीजन। तो मुझे 12 बजे से पहले सारे लोग कमेंट करके बता देना कि कल इंडियन नेशनल मूवमेंट, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मुझे लगता है कि इंडियन नेशनल मूवमेंट कवर करना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि 8 से 10 क्वेश्चन का सवाल है। और दिल्ली सल्तनत से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह तक शायद हो सकता है 2-3 सवाल आ जाए। तो एग्ज़ाम को पास करने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मुझे लगता है आईएनएम रिवाइज करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी आप जैसा कहेंगे, आप मालिक हैं, आप कहेंगे तो आप हम वो काम कर देंगे, पर कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक, ताकि मैं उस हिसाब से रात में बैठ के सवालों को तैयार कर सकूं, ठीक है। तो कल मिलेंगे आपसे शाम के 6 बजे, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करके जाना, ठीक। चलो टाटा बाय बाय, नमस्कार।